Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम क्या करा रहे हैं? आज हम करा रहे हैं चैप्टर का क्विक रिवीजन, यानी पूरा कंप्लीट चैप्टर का हम फटाफट रिवीजन कराएंगे। जो आज हम कराने जा रहे हैं वो है आपकी क्लास class 12th Hindi core की बुक है aroh भाग दो, अध्याय है हमारा छह, नाम है usha. ये एक कविता है। इस कविता को हम यहाँ पर पहले पहले कविता पढ़ेंगे, फिर उसके प्रतिपाद्य और सार को समझेंगे, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। इस चैप्टर का हम कंप्लीट एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस पहले भी करा चुके हैं, तो उन्हें आप जरूर देख लीजिएगा, एक बार अच्छे से समझ लीजिए, तभी तो हम रिवीजन करेंगे। तो रिवीजन तब होता है जब हम अच्छे से कोई चीज़ को समझ जाएं। तो समझने के लिए उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा जिसमें हमने पूरा कंप्लीट जो है चैप्टर एक्सप्लेनेशन कराए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। कविता क्या है? प्रात नभ था बहुत नीला शंख जैसे, भोर का नभ, राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से कि जैसे धुल गई हो, स्लेट पर या लाल खड़िया चौक मल दी हो किसी ने। नील जल में या किसी की गौर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो, और जादू टूटता है इस usha का अब सूर्योदय हो रहा है। तो अब सबसे पहले हम ये समझा दें कि ये usha होता क्या है। usha वो समय होता है सूरज के निकलने का पहले का समय। आसमान में पूरब की तरफ से जहां से सूरज निकलता है वहां से आसमान में आप हल्की सी लालिमा देखोगे, सूरज नहीं दिखाई देगा। एक तरफ आसमान काला है, काला है क्योंकि अभी अंधेरा है, सूरज नहीं निकला तो अंधेरा है, काला हो रहा है, और पूरब की तरफ आसमान में धीरे धीरे लालिमा दिखाई देनी शुरू हो जाती है, सूरज से निकलने से उसकी आने वाला है इसलिए लालिमा दिखती है। तो वो समय होता है usha का। और जब तक सूर्योदय नहीं होता, अर्थात जैसे ही सूरज निकलता है तुरंत usha का समय खत्म हो जाता है और वो हो जाता है स्टार्ट समय प्रातः काल का। तो ये जो usha का समय, उस समय आसमान एक तरफ काला है और एक तरफ से हल्की हल्की लालिमा आ रही है। तो अब आपके समझ में ये चीज आ गई कि usha का समय कैसा होता है। अब इसके हम प्रतिपाद्य को समझते हैं। प्रस्तुत कविता usha में कवि शमशेर बहादुर सिंह ने सूर्योदय से ठीक पहले के पल पल परिवर्तित होने वाली प्रकृति का शब्द चित्र उकेरा है। यानी कि जैसे जैसे चीजें बदल रही हैं वैसे वैसे चीजों को बताया है। हल्का सी लालिमा दिखती है तो क्या होता है, थोड़ी और लालिमा दिखती है तो भाई जैसे जैसे सूरज आएगा लालिमा बढ़ती जाएगी ना, तो लालिमा बढ़ रही है धीरे धीरे वो दिखाया। और एकदम से फिर क्या हुआ, सूरज निकल आया और usha का जो जादू था वो टूट गया। तो पल पल यानी कि सेकंड्स में जो चीजें परिवर्तित हो रही हैं प्रकृति की, उसको शब्दों के माध्यम से एक चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है शमशेर बहादुर जी ने।
कवि ने प्रकृति की गति को शब्दों में बांधने का अद्भुत प्रयास किया है। प्रकृति गतिशील है, हम सभी को पता है, सूरज का निकलना, डूबना, फिर तो इस तरीके से वो निरंतर चलता रहता है और इसी गति को उन्होंने शब्दों में बांधा है। कवि भोर की आसमानी गति को धरती के हलचल भरे जीवन से तुलना कर रहा है। इसीलिए वह सूर्योदय के साथ एक जीवंत परिवेश की कल्पना करता है, यानी कि सूर्योदय क्या है, हमें जीवन देता है। अगर सूर्य ना हो तो जीवन संभव नहीं है, ये हम सभी जानते हैं। तो सूर्य के माध्यम से हमको जीवन देने की जो बहुत ही निरंतर कोशिश है उसको शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत भी कर रहे हैं। जो गांव की सुबह से जुड़ता है वहां सिल है, राख से लीपा हुआ चौका है और स्लेट की कालिमा पर चौक के रंग मलते अदृश्य बच्चों के नन्हे हाथ हैं। कवि ने नए बिंब, नए उपमान, नए प्रतीकों का प्रयोग किया है। तो अब कहने का तात्पर्य क्या है, इन्होंने जो usha का समय है उसे कई माध्यमों से प्रस्तुत किया है। पहला क्या है, वहां सिल है, सिल पे केसर पीसा हो। अब सिल कैसी होती है, काली होती है। अब उस पे केसर पीस देंगे तो क्या होता है, केसर लाल लाल होता है। तो अब सिल है, काली सिल के ऊपर हल्की लालिमा, तो ये गांव का एक परिवेश हमारे सामने प्रस्तुत किया। फिर दूसरा है राख से लीपा हुआ चौका। जब रात में क्या कहते हैं खाना बनाया जाता है, सारा बनाने के बाद जो गांव में होते हैं वो जो चौका होता है उसको लीप पोत के एकदम साफ कर देते हैं। तो अभी उन्होंने क्या बोला कि राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला है। कहने का तात्पर्य क्या है, मौसम में अभी नमी है, जिसके कारण से जो चौका लीपा गया था वो सूखा नहीं है। फिर उसके बाद स्लेट की कालिमा पर चौक के रंग मलते अदृश्य बच्चों के हाथ। तो इसके माध्यम से उन्होंने क्या प्रस्तुत किया है कि जो स्लेट होती है, काली होती है, उस पे बच्चे चौक, लाल चौक से लिखते हैं। तो usha का उन्होंने इससे भी सिमिलैरिटी की कि बच्चे किस तरीके से छोटे नन्हे हाथ जो हैं वो स्लेट पर लिखते हैं। तो ये भी एक परिदृश्य हमारे सामने बहुत ही अच्छे से प्रस्तुत किया है। तो अब यहाँ पर हमको ये सारे बिंब, बिंब कैसे दिखा रहे हैं हमें, आप देख रहे हैं हमारे पास दृश्य बिंब भी है, हम्म हम स्पर्श बिंब, जो चौका गीला है वो हम स्पर्श बिंब से देख सक, कर सकते हैं। तो यहाँ पर नए नए बिंब भी उन्होंने हमारे सामने प्रस्तुत किए हैं। अब इस कविता के सार को समझते हैं, क्या बोला जा रहा है इस कविता में। कवि कहता है कि सूर्योदय से पहले आकाश का रंग गहरे नीले रंग का होता है, होता है ना गहरे नीले रंग का, क्योंकि कालिमा होती है। अब वो आकाश काला तो पूरा नहीं हो सकता, कैसे रहता है, बहुत डार्क कलर का, ब्लू, डार्क ब्लू जिसे बोलते हैं, तथा वह सफेद शंख सा दिखाई देता है। आकाश का रंग ऐसा लगता है मानो किसी गृहिणी ने राख से चौका लीप दिया हो। सूर्य के ऊपर उठने पर लाली फैलती है। अब पूरा चौका लीपा हुआ है, ऐसा लग रहा है आसमान की वैसा लीपा हुआ है। अब धीरे धीरे सूर्य ऊपर आ रहा है तो लालिमा बढ़ रही है उसमें।
जैसे काली सिल को किसी ने धो दिया हो। कैसा दिखा, कैसे दिख रहा है? जैसे काली जो सिल होती है उसको किसी ने धो दिया और उस पर लाल खड़िया मल दिया हो। नीले आकाश में सूर्य ऐसा लगता है मानो नीले जल में गोरी युवती का शरीर झिलमिला रहा है। अब यहाँ पर क्या हुआ, नीले आकाश में अब जल में भी आप देखेंगे तो लालिमा आपको जल में, जल में भी तो प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो अब उसकी लालिमा से क्या होता है, पानी हिलता रहता है। तो अब हिलते हुए पानी में वो ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे कोई सुबह सुबह स्त्री आई हो। स्त्री मतलब एक औरत जो है वो वहां पर आई हो, तो उसका प्रतिबिंब झिलमिला रहा, गोरी युवती का प्रतिबिंब झिलमिला रहा हो, ऐसा प्रतीत होता है। सूर्योदय होते ही usha का यह जादुई प्रभाव समाप्त हो जाता है। अब जो usha का जो इन्होंने बहुत ही सुंदर चित्र शमशेर बहादुर जी ने प्रस्तुत किया, वो जैसे जैसे ही सूरज निकला, सूर्योदय हुआ, सूरज जैसे ही आसमान में प्रकट हुआ, usha का ये जादू टूट गया। जो इतना सुंदर परिदृश्य हम अभी तक usha का देख रहे थे वो सारा एकदम से समाप्त हो जाता है, क्योंकि चारों तरफ उजाला हो जाता है और वो लालिमा गायब हो जाती है, जो कालिमा होती है वो भी गायब हो जाती है, सब गायब हो जाता है और उजाला हो जाता है। तो इसीलिए बोला कि जादू टूटा, usha का जादू टूटा मतलब ये सभी कुछ समाप्त हो जाता है। तो ये हमारी कविता का प्रतिपाद्य भी था और सार भी, हमने दोनों समझाया। इस कविता को हम line by line, word by word पूरा हम आपको समझा चुके हैं पहले भी, तो उसे आप जरूर ध्यान से देखिएगा। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ प्रश्न उत्तर को देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है, usha कविता के आधार पर उस जादू को स्पष्ट कीजिए जो सूर्योदय के साथ टूट जाता है। अब हमें क्या करना है, usha कविता में जिस जादू की बात हो रही है, किस जादू की बात हो रही है, usha की ही तो बात हो रही है, उस जादू की बात हमें लिखनी है यहाँ पर जो सूर्योदय होते ही टूट जाता है। तो ये आप सभी इसको अपने अपने उसमें शब्दों में लिख सकते हैं, क्योंकि भाई जब कविता अगर हमें समझ में आ गई है तो उसे लिखने में हमें कोई भी ये दिक्कत पेश नहीं आएगी। तो यहाँ क्या है, सूर्योदय से पूर्व usha का दृश्य अत्यंत आकर्षक होता है। भोर के समय सूर्य की किरणें जादू के समान लगती हैं। इस समय आकाश का सौंदर्य क्षण क्षण में परिवर्तित होता है। अब आप देखेंगे प्रकृति का जो भी दृश्य हो वो हर क्षण बदलता है, हर क्षण बदलता है। तो यहाँ पे usha की बात आ रही है तो वो तो प्रति क्षण बदलेगा ही बदलेगा। यह usha का जादू है। नीले आकाश का शंख सा पवित्र होना, नीला आकाश कैसा, शंख जो है हम लोग पूजा में रखते हैं तो वो पवित्र माना जाता है। उसी तरह नीला आकाश कैसा लग रहा है, शंख जैसा पवित्र लग रहा है। काली सिल पर केसर डालकर धोना, यानी कि जो है सिल पर केसर पीसी है और उसको धो डाला है, उसके समान बताया है। काली स्लेट पर लाल खलिया खड़िया मल देना, बच्चों छोटे छोटे नन्हे हाथों द्वारा जो काली काली स्लेट होती है उस पर खड़िया मल दी जाती है, ऐसा आसमान प्रतीत हो रहा है।
नीले जल में गोली, गोरी नायिका का झिलमिलाता प्रतिबिंब आदि दृश्य usha के जादू के समान लगता है। तो वो परिदृश्य भी कैसा लग रहा है? usha के जादू के समान लग रहा है। सूर्योदय होने के साथ ही दृश्य समाप्त हो जाता है। सूर्योदय जैसे हुआ दृश्य समाप्त हो गया। तो अब जो भी चीज आप, अब आप इसको अगर आप अपने शब्दों में लिखना चाहोगे तो कविता के शुरू से लेकर अंत तक जो जो परिदृश्य परिवर्तित हो रहे हैं उन्हें आप लाइन वाइज अपनी भाषा में लिख सकते हैं। उसको आपको ऐसे करना है। अब है प्रश्न संख्या दो, स्लेट पर या लाल खड़िया चौक मल दी हो किसी ने, इसका आशय स्पष्ट कीजिए। स्लेट पर या लाल खड़िया मल दी हो, स्लेट पर किसी ने लाल खड़िया मल दी हो। अब इससे कवि हमको क्या कहना चाहता है आपको ये बताना है। कविता हमने समझाई है तो उसको कैसे लिखेंगे देखिए। कवि कहता है कि सुबह के समय अंधेरा होने के कारण आकाश स्लेट के समान लग रहा है। स्लेट कैसी होती है? काली होती है ना, तो वो कैसा लग रहा है? स्लेट के समान काला लग रहा है। उस समय सूर्य की लालिमा युक्त किरणों से ऐसा लगता है। अब सूर्य की युक्त जो लालिमा आती है तो उससे क्या लगता है कि जैसे किसी ने काली स्लेट पर लाल खड़िया मल दी हो। तो आसमान काला तो वो स्लेट हो गई, सूर्य की लालिमा क्या हो गई? वो हो गई लाल चौक खड़िया। कवि आकाश में उभरे लाल लाल धब्बों के बारे में बताना चाहता है। तो लाल लाल लालिमा जैसे ही आती है आप देखेंगे कभी भी usha का परिदृश्य आप लोगों ने देखा होगा तो कैसा होता है, उसी तरीके से उस लालिमा के बारे में जो है कवि बता रहे हैं। प्रश्न संख्या तीन है, क्या है? भोर के नभ को राख से लीपा गीला चौका की संज्ञा दी गई है, क्यों? भोर का जो नभ है यानी कि सुबह सुबह का जो आसमान है उसे कैसा बताया गया है? राप, राख से लीपा और गीला हुआ, गीला गीला बताया गया। ऐसा क्यों किया गया है, क्या कारण है इसका? तो क्या है, कवि कहते हैं कि भोर के समय ओस के कारण आकाश नमीयुक्त और धुंधला होता है, क्योंकि आप देखते हैं ना हल्का हल्का सा फॉगी होता है, हम्म, तो वो धुंधला सा लगता है और नमी रहती है एटमॉस्फेयर में, ओस रहती है ना तो वो नमी रहती है, इसीलिए उन्होंने इस चीज को बोला है कि राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला है। अर्थात कहने का तात्पर्य क्या है, एटमॉस्फेयर में नमी है। राख से लीपा हुआ चौका भी मटमैले रंग का होता है। जब उसको जब चौका लीपा जाता है ना तो मिट्टी होती है, मिट्टी जब गीली होती है तो कैसी डार्क कलर की हो जाती है, सूखने पे लाइट होती है ना, तो चौका भी कैसा गीला रहता है। दोनों का रंग लगभग एक जैसा होता है, आसमान का और गीले चौके का रंग एक जैसा रहता है। होने के कारण कवि ने भोर के नभ को राख से लीपा गीला चौका की संज्ञा दी है। दूसरे चौके को लीपे जाने में वह स्वच्छ हो जाता है, इसी तरह भोग का नभ भी, भोर का नभ भी पवित्र होता है। अब जब पूरा दिन खाना बन जाता है, खाना बनने के बाद उसको साफ करके लीप दिया जाता है, तो अब वो जो लिपा हुआ जो चौका होता है वो साफ स्वच्छ एकदम निर्मल लगता है, बहुत प्यारा लगता है देखने में। तो उसी तरीके से क्या होता है, भोर का नभ भी बहुत ही ज्यादा स्वच्छ लगता है, साफ सुथरा एकदम सा लगता है। अब प्रश्न संख्या चार है। चार में क्या दिया गया है, usha कविता में भोर के नभ की तुलना किससे की गई है और क्यों। अब किस किस से की गई है आपको वो सभी बताने होंगे और क्यों की गई है उन सब के रीजंस भी आपको बताने पड़ेंगे। तो क्या दिया, usha कविता में प्रातःकालीन नभ की तुलना राख से लीपे हुए गीले चौके से की गई है। इस समय आकाश नम और धुंधला होता है, इसका रंग लाख से लीपे हुए चौके जैसा मटमैला होता है। जिस प्रकार चूल्हा चौका सूखा सूख कर साफ हो जाता है, उसी प्रकार कुछ देर बाद आकाश भी स्वच्छ और निर्मल हो जाता है। तो इस तरीके से उन्होंने एक से कल्पना की है, फिर स्लेट से भी करी है, स्लेट से करी है, सिल से करी है। तो जो जो चीजें जिस जिस तरीके से हैं आप उन उन तरीके से यहाँ पर पैरावाइज एक एक करके एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। तो एक का भी दे सकते हैं, अगर उन्होंने बोला दो से तुलना करनी है तो आप दो की तुलना भी बता सकते हैं। तो इस तरीके से आपको आंसर्स करने हैं। आपके किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो उसको करना है। देखिए क्वेश्चंस कई तरीके से इधर उधर करके पूछे जा सकते हैं, जरूरी नहीं है कि जो हमारी एनसीईआरटी बुक में दिए गए हैं वही क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो आपको सबसे पहले पोएम अच्छे से समझनी है, तो इस पोएम का डिटेल एक्सप्लेनेशन भी करा चुके हैं, तो उनको आप जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले क्या आ रहा है हमारे पास, कवितावली। ये उत्तरकांड से लिया गया है। किसबी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, चाकर चपल नट चोर चार चेट की, पेट को पढ़त गुण गढ़त चढ़त गिरी, ई अठत गहन गन अगहन अखेट की, ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की। तुलसी बुझाए एक राम घनश्याम ही ते, अग्नि बड़ बाघिते बड़ी अग्नि पेट की। तो अब यहाँ पर तुलसीदास जी के समय किस तरीके से सारों तरह का माहौल था वो सारी चीजों के बारे में इसमें है, कवितावली में इन्होंने हमको बताया है। तो क्या है, कवित्व में कवि ने पेट की आग को को सबसे बड़ा बताया, यानी पेट की आग मतलब भूख। हम अगर भूखे हों तो हम कुछ भी खा सकते हैं। खाना जब तक मिलता रहता है तब तक ठीक है। एक बार आप देख के देखो, जब कब काफी भूख लगी हो, कुछ ना मिले तो हमें कुछ भी मिले तो हमारे लिए वो अमृत होता है। आप अगर लौकी की नहीं खाते हो और दो तीन दिन से भूखे हो, ठीक से खाना ना मिला हो, तो वो लौकी भी आपको समझ लीजिए पकवानों से कम ना लगेगी। तो ये चीज होती है, पेट की आग बहुत बड़ी होती है। मनुष्य सारे काम इसी आग को बुझाने के उद्देश्य से करते हैं। मतलब हम भाई कमाते हैं, मेहनत करते हैं, क्या कि हमको अच्छे से अच्छा खाना मिल सके, इसीलिए तो हम करते हैं। चाहे वह व्यापार, खेती, नौकरी, नाच गाना, चोरी, गुप्त चरी, सेवा, टहल, गुणगान, शिकार करना या जंगलों में घूमना हो, सारे कामों के नाम गिना दिए। हम जो कुछ भी करते हैं वो सभी कुछ हम पेट की आग को बुझाने के लिए ही करते हैं। भाई भोजन के लिए तो कर रहे हैं।
इस पेट की आग को बुझाने के लिए लोग अपनी संतानों तक को बेचने के लिए विवश हो जाते हैं। जब हमें कहीं काम नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता, तो लोग अपनी संतानों तक को भेज, बेच देते हैं अपनी पेट की आग को बुझाने के लिए। यह पेट की आग समुद्र की बड़ बड़ बाव सॉरी बड़वानल की से भी बड़ी होती है। मतलब समुद्र में जो आग लगती है उसे बड़नावल कहते हैं, उससे भी बड़ी ये आग होती है। अब केवल राम रूपी घनश्याम ही इस आग को बुझा सकते हैं। इस आग को बुझाने के लिए कौन आ सकता है? अगर हम राम का ध्यान करें तो ही ये आग बुझ सकती है। तो कवितावली में हमको उन्होंने बताया कि पेट की आग ही बहुत बड़ी आग होती है, इसको बुझाने के लिए हर व्यक्ति कार्यरत रहता है, यहाँ तक कि अपनी प्रिय संतानों तक को बेचने के लिए ये विवश हो जाता है। मगर इस आग को शांत करने का बस एक ही है, राम का नाम। अब आगे आते हैं हम। अब हमारे पास सवैये शुरू होते हैं। दो सवैये दिए हैं, तो पहला सवैया पढ़ते हैं, फिर उसके सार को समझते हैं। खेती ना किसान को, भिखारी ना भीख को, बलि बन, बनिए को बनिज, ना चाकर को चाकरी। जीविका विहीन लोग सिद्धमान सोच बस, कहे एक एकन सो कहाँ जाई का करी। बेहदू पुराण कहीं लोकहु बिलोकयत, साकरे सबे पै राम सावर कृपा करी। दारिद दसानन दबाए दुनी दीन बंधु दुरित दहन, देख तुलसी हाहाकार करी। तो ये पहला सवैया था। पहले सवैये में क्या कहना चाह रहे हैं? पहले सवैये में कवि अकाल की स्थिति का चित्रण करते हैं। इस समय किसान खेती नहीं कर सकता है। अकाल मतलब जब सूखा पड़ गया है, चारों तरफ सूखा पड़ गया है, तो उस समय क्या होती है? खे, किसान खेती नहीं कर सकते, भिखारी को भीख नहीं मिलती, यानी वो भीख मांगने जाए तो उसको वो भीख भी नहीं मिलती है। व्यापारी व्यापार नहीं कर सकता। भाई जब अकाल पड़ा है तो किस चीज का व्यापार करेगा, कहाँ जाएगा? जब लोगों के पास खाने के लिए नहीं तो बाकी चीजों का व्यापार का क्या तात्पर्य, व्यापार भी नहीं कर सकता है व्यक्ति। ये नौकरी की चाह रखने वालों को नौकरी नहीं मिलती। जो लोग कहीं दूसरी जगह नौकरी करना चाहते हैं वो चाह रखते हैं, लेकिन उनको भी नौकरी नहीं मिल रही है। लोगों के पास आजीविका का कोई साधन नहीं है, मतलब अपने कमाने खाने का कोई भी साधन अब लोगों के पास नहीं बचा है। वे विवश हैं। वेद पुराणों में कही और दुनिया को देखी बातों से अब यही प्रतीत होता है कि अब तो भगवान राम की कृपा से ही कुशल होगी। तो उन्होंने कहा वेद पुराण पढ़ लिए हैं तो उससे हमें सिर्फ इतना ही ज्ञात होता है कि राम का ध्यान करो तो ये सारी विपत्तियां हमारे ऊपर से टल जाएंगी और इनका समाधान हमें मिल जाएगा। वह राम से प्रार्थना करते हैं और अब आप ही इस दरिद्रता रूपी रावण का विनाश कर सकते हैं। यानी राम ने किसका विनाश किया था? रावण का किया था। अब लोगों के सामने कौन सा रावण खड़ा है? दरिद्रता रूपी, क्योंकि उनके पास खाने तक को नहीं है, व्यापार नहीं है, किसान को खेती नहीं है, व्यापार नहीं है, नौकरी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो अब इस कंडीशन में क्या है, इनके सामने दरिद्रता खड़ी है और दरिद्रता को क्या नाम दिया है? रावण दिया है। जैसे राम ने रावण को मारा था, उसी तरह अगर हम राम का ध्यान करेंगे तो हमें समाधान राम देंगे और इस दरिद्रता रूपी रावण का विनाश हम कर सकेंगे। चलिए अब आगे दूसरा सवैया देखते हैं। धूर्त कहो अवधूर्त कहो, राजपूत कहो, जुलाहा कहो को, काहू की बेटी की बेटी सो बेटा ना ब्याहब, काहू की जाति बिगार ना सो। तुलसी सर नाम गुलामू है राम को, जाको रुचे सो कहें कछु ओ। मांगी है खैबो मसीहत की सोईबो, लो लैबो को एकु ना देव को दो। तो अब इस कवित्व में क्या समझाना चाह रहे हैं कवि हमें? दूसरे सवैये में कवि ने भक्त की गहनता और सघनता से उपजे भक्त हृदय में आत्मविश्वास का सजीव चित्रण किया है। मतलब अब कवि क्या है, वो पूरी तरीके से रक्त हैं ईश्वर में, यानी कि राम में रक्त हैं। अब वो उन्होंने क्या उसी अपने मन का यहाँ पर चित्रण किया। क्या कहते हैं? कहते हैं चाहे कोई मुझे धूर्त कहे, चाहे अवधूर्त या जोगी कहे, कोई राजपूत या जुलाहा कहे, मुझे कोई कुछ भी कहे, किंतु मैं किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाह नहीं करने वाला और ना किसी की जाति बिगाड़ने वाला हूं। कहने का मतलब है कि मैं मस्त बौला इंसान हूं, मेरे बारे में कोई कुछ भी कहे, मुझे अपने बेटे का विवाह किसी की बेटी से नहीं करना और ना ही किसी की जात को बिगाड़ना है। अर्थात कहते हैं ना, जो व्यक्ति कुछ कार्य नहीं करता, इधर उधर की बातें करता है, तो बोलते कि आप किस जाति के हो, कभी किस जाति के हैं ये चीज पता ही नहीं है। तो इस कंडीशन में क्या है, उनके ऊपर बहुत ज्यादा आरोप लगते हैं। तो कहते हैं कोई कुछ भी कहे मुझे कोई मतलब नहीं, मुझसे मुझसे क्या मतलब, मेरे को अपने बेटे के विवाह किसी बेटी से, किसी की लड़की से थोड़ी ना करना है कि उसकी जात को हम बिगाड़ दें। तो कुछ भी कहते रहो, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं तो केवल अपने प्रभु राम का गुलाम हूं। तो मुझे तुम जुलाहा कहो, राजपूत कहो, अवधूत कहो, धूर्त कहो, कुछ भी, मैं क्या हूं, मैं अपने प्रभु राम का गुलाम हूं। जिसे जो अच्छा लगे वही कहे। मांग कर खा सकता हूं तथा मस्जिद में सो सकता हूं, किंतु मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है। मैं तो सब प्रकार से भगवान राम को समर्पित हूं। यानी कि आप मुझे कुछ भी कहिए, मुझे किसी से कोई आपत्ति नहीं है। मैं मस्जिद में सो सकता हूं, हिंदू होते हुए मस्जिद में सोए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मैं मांग कर यानी भीख मांग कर खा सकता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं। बस मैं प्रभु राम का जाप करता रहूंगा, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए।
चलिए अब क्या शुरू हो रहा है, यहां से हम देखेंगे लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप, दोहा और सोरठा यहां से शुरू होगा। तो हम दोनों को ही पढ़ना शुरू करेंगे और फिर इसके सार को समझेंगे। तो सबसे पहले शुरू हो रहा है, तब प्रताप उर राखे प्रभु जय हूं नाथ तुरंत, अस कहीं आयुष पाई पद बंधी चले हनुमंत। भरत बाहुबल सील गुण प्रभु पद प्रीति अपार, मन मनहु जात सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। अब ये कहां पर हुआ था, जब हनुमान जी जो हैं भरत जी से मिलकर वो गए थे ना संजीवनी बूटी लेने, तो वहीं पे भरत जी मिल गए थे, तो उनसे जो है मिलकर वो संजीवनी बूटी लेकर वहां से चल दिए हैं और उनके मन में राम राम का जाप चल रहा है। प्रभु राम के नाम को स्मरण करते हुए वो संजीवनी बूटी वहां से लेकर चल दिए हैं। उहा राम लक्ष्मणी निहारे, और वहां पे क्या हो गया है, लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए थे और लक्ष्मण जी को का सर गोद में रखकर प्रभु राम विलाप कर रहे हैं, रो रहे हैं। अब क्या कह रहे हैं, उहा राम लक्ष्मणी निहारे बोले वनच मनुज अनुसारी, अर्धराती गई कपि नहीं आऊं, ऊ राम उठे अनुज अनुज उर लगाऊं, सकहु ना दुखित देखि मोही काऊ, बंधु सदा तब मृदुल सुभाऊ, मम हित लागे तजय पितु माता, सहेसु विपिन हिम आपत बाता। सो अनुराग कहाँ अब भाई, उठी ना सुनी मम वचन विकलाई। जय जन जन तेहु बन बंधु बिछोऊ, पितु वचन मनते नहीं मोहू। सुत बित नारी भवन परिवारा, होई जाहि जग बाहे बारा। अस विचारि जेहू जगहु ताता, मिलई न जगत सोहदर भ्राता। जथा पंख बिनु खग अति दीना, मनई मिनु फनी करि, करिबर कर हीना। अस मम जीवन बंधु उ बिनु तोही, जय जड़ देहु जिहावे मोही। जयहू अवध कवन मुहलाई, नारी हेतु प्रिय भाई गवाई। बरु अपसज सहेतु जग माही, नारी हानि बिसहेत हा बिसेत छति नाही। अब अप को अप लोकु सोकु सुत्तोरा, सहिसे निठुर कठोर उर मोरा। निज जननी के एक कुमारा, तात तास तुम प्राम अधारा। सौ पेस ही मोही तुम्हें गही पानी, सब विधि सुखद परम हित जानी। उतऊ काहे देहु तेई जानी, उठी किन मोही सिकाबहु भाई। बहु विधि सोचत सोच विमोचन, सब्र सलिल सराजिव दल लोचन। उमा एक अखंड रघुराई, ई नर गति भगत कृपालु दिखाई।
प्रभु प्रलाप सुनि कान बिलख भय बानर निकर, आई गए हनुमंत जिमी करुणा मन वीर उसर। बी सॉरी मम वीर रस। हर से राम भेटे हनुमाना, अति कृतज्ञ प्रभु परम सुजाना। तुरंत वैद्य तब की है उपाई, उठी बैठे लक्ष्मण हर साई। हृदय लाई प्रभु भेटे भाता, हर से सकल भालु कपि भाता। कपि पुनि वैद्य तहां पहुंचाहे, दे जे ही विधि तही तबही ताही लई आवै। अब सोरठा है, यह वृत्तांत दसानन सुने हूं। अभी यहाँ पे क्या था, अभी तक क्या लक्ष्मण मूर्छा थी, विलाप था, रो रहे थे, बता रहे थे कि अगर आप इस तरीके से, मुझे पता होता कि मैं अपने भाई को खो दूंगा तो पिता के वचन नहीं मानता, सारा परिवार ये बोलेगा कि किस तुमने एक स्त्री के कारण अपने भाई को खो दिया। विलाप कर रहे थे, उनको देखते हुए सभी वानर रोने रखते हैं। इतने में क्या है, हनुमान जी आ जाते हैं और वहां करुण रस में तुरंत ही वीर रस का प्रारंभ हो जाता है और तुरंत ही वैद्य जो है उपाय करके संजीवनी उनको देते हैं। हनुमान जो लक्ष्मण जी हैं वो तुरंत ही होश में आ जाते हैं और श्री राम जी उन्हें गले लगा लेते हैं और तुरंत ही हनुमान जी जो हैं वो जो वैद्य जी को लाए थे उन्हें उनकी जगह वापस पहुंचा देते हैं जहां से वो लाए थे। तो ये राम विलाप खत्म हो गया, यहाँ पर हो गया। अब इसके बाद ये जो सारा वृत्तांत घटा ये दशानन को पता चला। अब दशानन घबरा गए। अब तुरंत ही उन्होंने कुंभकर्ण को जतन करके उठाया और सारी वृथा जो है वो कुंभकर्ण को सुनाई। अब ये किस प्रकार से घटित हुई ये सोरठा के माध्यम से यहां पर देखेंगे। यह वृत्तांत दसानन सुनेहूं अति विषाद पुनि पुनि सिर धुनेहूं। मतलब जब दशानन यानी रावण को ये सारी बात पता चली तो वो अपना सिर धुनने लगता है, बहुत ही व्याकुल हो जाता है। व्याकुल कुंभकर्ण पही आवा, विविध जतन करी ताहि जगावा। जागा निश्चर देखी कैसा, मानु कालु देह धरी बैसा। कुंभकर्ण बूझा कहु भाई, काहे तब मुख रहे सुखाई। कथा कहीं सब ते ही अभिमाना, जे ही प्रकार सीता हरि आनी। तात कपहि सब निश्चर मारे, महा महा जोधा संघारे। दुर्मुख सुररिपु मनुज आहारी, भट अतिकाय अकंपन भारी। अपर महोदय आदिक बीरा, परे समर मही सब रणधीरा। यानी कि किस तरीके से जो है सभी को राम ने मार गिराया, सभी मरे पड़े हुए हैं रण क्षेत्र में। अब दोहा है, सुनी दस कंधन वचन तब कुंभकर्ण बिलखाना, जगदम्बा हरियानी अब सट चाहत कल्याणा। तब कुंभकर्ण बोलता है क्या है कि तुमने जो है खुद जगदम्बा का हरण किया है और अब तुम अपने लिए कुशल चाहते हो, ये कैसे मुमकिन है? ये कुंभकर्ण रावण से बोलता है। तो ये हमने यहां पर दोहा सोरठा दोनों ही देखा। अब इसके सार को समझेंगे हम। क्या दिया है, युद्ध में लक्ष्मण के मूर्छित होने पर राम की सेना में हाहाकार मच गया था।
सब वानर सेनापति इकट्ठा हुए तथा लक्ष्मण को बचाने के उपाय सोचने लगे। सुषेण वैद्य ने के परामर्श पर हनुमान हिमालय से संजीवनी बूटी लाने के लिए चल पड़े। लक्ष्मण को गोद में लिटाकर राम व्याकुलता से हनुमान की प्रतीक्षा करने लगे। अब राम लक्ष्मण जी बेहोश हो गए थे तो उनके उनके सिर को उठाकर क्या अपनी गोद में रख लेते हैं राम जी और विलाप करने लगते हैं, रोने लगते हैं। आधी रात बीत जाने के बाद राम अत्यधिक व्याकुल हो गए। वे विलाप करने लगे कि तुम मुझे कभी भी दुखी नहीं देख सकते थे। राम विलाप करते हुए लक्ष्मण से कहते हैं कि तुम मुझे कभी भी दुखी नहीं देख सकते थे, मेरे लिए ही तुमने वनवास स्वीकार किया। वनवास तो राम को हुआ था, लेकिन राम के लिए ही लक्ष्मण ने वनवास को स्वीकार किया था। अब वह प्रेम मुझसे कौन करेगा? अब तुम नहीं रहोगे तो मुझसे वो वाला प्रेम कौन करेगा? यदि मुझे तुम्हारे वियोग का पता होता तो मैं तुम्हें कभी साथ नहीं लाता। मतलब अगर पता होता कि इस वनवास में तुम मुझसे बिछड़ जाओगे तो मैं तुम्हें कभी साथ लाता ही नहीं। संसार में सब कुछ दोबारा मिल सकता है परंतु सहोदर भाई नहीं मिल सकता। मतलब हमें सब कुछ दोबारा लगेगा लेकिन सहृदय वाला भाई जो है, हमें प्यार करने वाला भाई हमें कभी दोबारा नहीं मिल सकता है। तुम्हारे बिना मेरा जीवन पंख रहित पक्षी के समान है। जैसे वो पक्षी होता है जिसके पंख कट जाएं कोई मतलब नहीं, तो मेरा जीवन भी उसी समान है। अयोध्या जाकर मैं क्या जवाब दूंगा? मैं जब अयोध्या जाऊंगा तो वहां सबको मैं क्या जवाब दूंगा कि लक्ष्मण कहाँ है? लोग कहेंगे कि पत्नी के लिए भाई को गंवा दिया, या वहां पर अब कहा रावण के पास वो युद्ध करने क्यों गए थे? क्यों? क्योंकि वो सीता को छुड़ाना चाहते थे, पत्नी को अपनी छुड़ाना चाहते थे, और उसी युद्ध में जो है वो किसको खो बैठे? लक्ष्मण को खो बैठे। तो उसी का विलाप कर रहे थे। तुम्हारी मां को मैं क्या जवाब दूंगा? तभी हनुमान संजीवनी बूटी लेकर आ जाते हैं। वहीं पर तुरंत ही हनुमान जी आ जाते हैं। वैद्य ने दवा बनाकर लक्ष्मण को पिलाई और उनकी मूर्छा ठीक हो गई। वैद्य ने तुरंत उपाय किया और वो सही हो गए। राम ने उन्हें गले लगा लिया। वानर सेना में उत्साह छा गया। रावण को जब यह समाचार मिला तो वह परेशान होकर कुंभकर्ण को उठाता है। यानी कि जब वो परेशान हो जाता है, उसके सारे वीर तो मर चुके हैं, तो वो कुंभकर्ण जो छह महीने सोता रहता है, छह महीने जागता है, तो अब वो समय सो रहा था। तो जैसे ही रावण को सारा समाचार मिलता है कि लक्ष्मण दोबारा जीवित हो चुके हैं, सब कुछ हो गया, तो परेशान हो जाता है और वो कुंभकर्ण को तमाम जतन करके उठाता है। कुंभकर्ण के जागने का कारण पूछता है। कुंभकर्ण कहता है आखिर मुझे इस बीच में क्यों उठाया, कारण बताओ। तो रावण ने सीता के हरण से युद्ध तक की सारी बात बताई और बड़े बड़े वीरों के मारे जाने की बात कही। उसने सीता सीता हरण से लेकर युद्ध तक की सारी कहानी सुना दी और सारे योद्धा मर गए, ये भी उसने सारी बात बता दी। कुंभकर्ण ने रावण को भुला, बुरा भला कहा। अब कुंभकर्ण जो है रावण को बुरा भला कहता है और कहा कि तुमने साक्षात ईश्वर से वैर लिया है और अब अपना कल्याण चाहते हो। राम साक्षात हरि तथा सीता जी जगदम्बा हैं।
उनसे वैर लेना सभी कल्याणकारी नहीं हो सकता। यानी कि तुमने खुद ईश्वर और जगदम्बा से वैर लिया है, अब तुम चाहते हो कि वो तुम्हारा कल्याण हो, ये तो कभी हो ही नहीं सकता। क्योंकि कुंभकर्ण ये जानता था कि रावण लाख प्रयास कर ले, लेकिन उसने गलत कृत्य किया है जिसके लिए उसको सजा मिलेगी। मगर वो दूसरे खेमे में था तो उसको तो मदद करनी ही थी रावण की, वो उसकी नियति में था। तो इस तरीके से ये जो हमारे सामने कविता, दोहा, कवितावली और दोहा, सोरठा, कवित्त जो प्रस्तुत किए गए थे, हमने उन सभी को पढ़ा और उसके सार को आपको समझाया। इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन हम पहले भी करा चुके हैं, तो उन्हें आप जरूर पढ़िएगा। अब इसी पार्ट से रिलेटेड हम कुछ प्रश्न को देखेंगे। क्या है प्रश्न? तुलसी युग की आर्थिक स्थिति का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तुलसी युग का, यानी कि तुलसी जी के समय में जो आर्थिक स्थितियां उन्होंने बताई हैं, कवितावली में हमें बताई है ना, तो उनका वर्णन इन हमको बोला है कि आप अपने शब्दों में करना है हमें, अपने शब्दों में। तो क्या दिया है? तुलसी के समय आर्थिक दशा खराब थी, किसान के पास खेती ना थी, व्यापारी के पास व्यापार नहीं था, यहां तक कि भिखारी को भीख भी नहीं मिलती थी। लोग यही सोचते रहते थे कि क्या करें, कहां जाएं। वे धन प्राप्ति के उपायों के बारे में सोचते थे। वे अपनी संतानों तक को बेच देते थे। भुखमरी का साम्राज्य फैला हुआ था, मतलब चारों तरफ क्या था, कुछ भी नहीं मिलता था। ऐसी कंडीशन उस समय बनी हुई थी। प्रश्न संख्या दो है, लक्ष्मण के मूर्छित होने पर राम क्या सोचने लगे? अब लक्ष्मण उनके सबसे प्रिय भाई थे, उनके साथ वनवास आए थे। मतलब भाई जो सुख में तो साथ दे तो वो तो ठीक है, लेकिन जो दुख में भी साथ दे, समझ लीजिए वो परम मित्र है। तो अब वो भाई था, दुख में भी साथ दिया था, तो उससे बड़ा भाई मतलब जो है आपका प्रिय चाहने वाला कोई नहीं हो सकता। अब वो मूर्छित था, उसके प्राण किसी भी वक्त निकल सकते थे। इस बात को लेकर राम बहुत ही ज्यादा दुखित थे और दुखित होकर वो क्या-क्या सोच रहे थे वो चीजें यहां पर आपको लिखनी है। राम क्या सोच रहे थे? लक्ष्मण शक्ति बाण लगने से मूर्छित हो गए। यह देखकर राम भावुक हो गए तथा सोचने लगे कि पत्नी के बाद अब भाई को खोने जा रहे हैं। पत्नी को तो रावण ले ही गया था, अब उनके पास उनका भाई बचा था, वो भी अब यहाँ पर पड़ा है कि अब उनको भी खोने जा रहे हैं। केवल एक स्त्री के कारण मेरा भाई आज मृत्यु की गोद में जा रहा है। यदि स्त्री खो जाए तो कोई बड़ी हानि नहीं होगी, परंतु भाई के खो जाने का कलंक जीवन भर मेरे माथे पर रहेगा। वे सामाजिक अपयश से घबरा रहे थे, यानी कि समाज उनके बारे में क्या कहेगा, इस बात को लेकर उनके अंदर बहुत ही ज्यादा घबराहट थी।
प्रश्न संख्या तीन है, क्या है? क्या तुलसी युग की समस्याएं वर्तमान में समाज में भी विद्यमान हैं? अपने शब्दों में लिखिए। यानी तुलसी युग में जो परेशानियां उन्होंने हमको बताई हैं कवितावली में, क्या आज वर्तमान समय भी में भी वो समस्याएं हैं? अगर हैं तो उन्हें आपको अपने शब्दों में लिखना है। कैसे लिखेंगे? तुलसी ने लगभग 500 वर्ष पहले जो कुछ हुआ था वह आज भी प्रासंगिक है। मतलब आज भी ऐसा होता है, 500 साल पहले जो हुआ था वो आज भी होता है। उन्होंने अपने समय में मूल्यहीनता, नारी की स्थिति, आर्थिक दुर्दशा का चित्रण किया है। इनमें अधिकतर समस्याएं आज भी विद्यमान हैं। आज भी लोग जीवन निर्वाह के लिए गलत सही सभी कार्य करते हैं। मतलब पहले भी लोग करते थे गलत सही और लोग आज भी करते हैं। नारी के प्रति नकारात्मक सोच आज भी विद्यमान है। मतलब नारी को सम्मान से ना देखकर उसको सिर्फ एक भोग की वस्तु जाना जाता है, उसका सम्मान नहीं किया जाता, ये आज भी विद्यमान है। अभी भी जाति व धर्म के नाम पर भेदभाव होता है। आप अभी भी देखेंगे बहुत सी जगह पर जाति और धर्म के नाम पर भेदभाव चलता है। इसके विपरीत कृषि, वाणिज्य, रोजगार की स्थिति आदि में भी बहुत बदलाव आया है। तो अब क्या है, इसके विपरीत अगर देखेंगे तो पहले कृषि, व्यापार, पढ़ाई लिखाई जो कुछ भी होता था उसके विपरीत आजकल इन सब चीजों में बहुत ही ज्यादा सुधार आ चुका है। इसके बाद भी तुलसी युग की अनेक समस्याएं आज भी हमारे समाज में विद्यमान हैं। अगर तुलसी युग की उस समय देखेंगे तो बहुत सी समस्याएं आज भी हम देखने को, हमें अपने वर्तमान समाज में देखने को मिलती हैं। अब है प्रश्न संख्या चार, कुंभकर्ण ने रावण को किस सच्चाई का आईना दिखाया था? अब कुंभकर्ण को जब रावण ने उठाया और सीता हरण से लेकर युद्ध तक की सारी बात बताई और बड़े-बड़े वीरों के मारे जाने की बात बताई, तो कुंभकर्ण ने रावण से क्या कहा? आपको यहां पे बताना है क्या सच्चाई उन्होंने बताई थी। कुंभकर्ण रावण का भाई था। वह लंबे समय तक सोता रहता था। उसका शरीर विशाल था, देखने में ऐसा लगता था मानो काल आकर बैठ गया है। वह मुंहफट तथा स्पष्ट वक्ता था, मतलब जो बात होती थी उसे स्पष्ट तौर पे, गोल मोल चाशनी में ऐसा कुछ नहीं था, जो सही है वो वही चीजों को बोल दिया करता था। वह रावण से पूछता है कि तुम्हारे मुंह ऐसा सूखा, जब वो सो के उठता है तो वो पूछता है भाई तुम्हारा मुंह इतना सूखा क्यों है, क्या कारण है? रावण की बात सुनने पर वह रावण को फटकार लगाता है। रावण सारी बात बताता है कि क्या क्या भाई कारण है, और जब वो बताता है रावण तो कुंभकर्ण उसको फटकार लगाता है, डांटता है।
और उसे कहता है कि अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता है, मतलब तुम्हारा अब भला कभी नहीं हो सकता है, तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। इस प्रकार उसने रावण को उसके विनाश संबंधी सच्चाई का आईना दिखाया। क्यों भाई? राम, प्रभु राम और सीता, सीता का हरण, मां जगदम्बा का हरण करके अब तुम अपनी अच्छाई चाहते हो तो ये कभी संभव नहीं है, यानी कि तुम्हारी मौत निश्चित है। इस चीज का आईना कुंभकर्ण ने रावण को दिखाया था। आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी। रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी। नहला के छलके छलके निर्मल जल से उलझे हुए गेसुओं से, गेसुओं में कंघी करके, किस प्यार से देखता है बच्चा मुंह को, जब घुटनियों में लेके है पिन हाथी कपड़े। दिवाली की शाम घर पुते और सजे, चीनी के खिलौने जगमगाते लावे। वो रूपमती मुखड़े पे एक नम्न दमक, बच्चे के घर औंधे में जलाती है दिए। आंगन में ठुरक ठुनक रहा है जिद्दी आया है, बालक तो हुई चांद पे ललचाया है। दर्पण उसे दे के कह रही है माँ, देख आईने में चांद उतर आया है। रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली छाई है, घटा गगन की हल्की हल्की। बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे, भाई के है बांधती चमकती राखी। तो ये जो रुबाइयां हम पढ़ रहे हैं, आप ये देखेंगे कि ये चार चार लाइंस की है, ठीक है। इनमें जो तीन लाइंस होती हैं इनमें तुक मिलता है, मगर तीसरा जो लाइन होती है उसमें तुक नहीं मिलता है। फिराक गोरखपुरी जी ने यहाँ पे अलग अलग तरीके अलग अलग जगह पे यहाँ पर समझाया है, दीपावली के बारे में बताया है, रक्षाबंधन के बारे में बताया है, किस तरीके से एक माँ अपने बच्चे को प्यार करती है ये भी दिखलाया है। तो इन रुबाइयों में कई अलग अलग तरीकों की बात की गई है। चलिए इसको समझते हैं। सबसे पहले रुबाइयाँ क्या है प्रतिपाद। फिराक की रुबाइयां उनकी रचने गुले नगमा से उद्धत हैं। तो ये जो रुबाइयां हम पढ़ रहे थे ये किससे ली गई हैं? गुले नगमा से। रुबाइयां उर्दू और फारसी का एक छंद या लेखन शैली है। एक छंद होता है या लेखन शैली जिसको बोला जाता है। इसकी पहली, दूसरी और चौथी पंक्ति में तुक मिलाया जाता है, जैसे अभी हमने बताया तुकान तुक मिलते हैं। और तीसरी पंक्ति स्वतंत्र होती है, उसमें तुक नहीं मिलेंगे। इन रुबाइयों में हिंदी का एक घरेलू रूप दिखता है। ये जो हमने लिया इसमें क्या है, जो हिंदी रूप हमें थोड़ा सा दिखाई दे रहा, पूरी तरीके से अरबी फारसी नहीं है। इन्हें पढ़ने से सूरदास के वात्सल्य वर्णन की याद आती है। तो सूरदास जो हैं वो वात्सल्य वर्णन के लिए, वात्सल्य रस के लिए प्रसिद्ध हैं। वो श्री कृष्ण की वर्णन करते हुए किस तरीके से उन्होंने वात्सल्य रस का बहुत ही अच्छा नमूना हमारे सामने प्रस्तुत किया है, ये हम सभी जानते हैं। उनके सूर सागर हो, सूर लहरी हो, सूर सारावली हो, सभी में हमने वात्सल्य रस और श्रृंगार रस पूरी तरीके से भरा देखा है। जब हम ये रुबाइयां पढ़ेंगे तो हमें सूरदास के वात्सल्य रस की याद आ जाती है। अब ये जो रुबाइयां पढ़ी हैं इसका सार हम देखते हैं। इस रचना में कवि ने वात्सल्य वर्णन किया है। माँ अपने बच्चे को आंगन में खड़ी होकर अपने हाथों के प्यार से झुला रही है। वह उसे बार बार हवा में उछाल देती है। बच्चे को नहीं ऐसे करके हवा में उछाल के ऐसे पकड़ते हैं तो वो कर देती है, जिसके कारण बच्चा खिलखिलाकर हंस उठता है। वह उसे साफ पानी से नहलाती है तथा उसके उलझे हुए बालों में कंघी करती है। पानी से नहलाती है और जो बच्चों के बाल होते हैं ना, घुंघराले घुंघराले होते हैं तो उलझ जाते हैं, तो उनमें कंघी करती है। बच्चा भी उसे प्यार से देखता है, वह उसे कपड़े पहनाती है। अब प्यार बच्चों को पैर पे बिठाल के जैसे कपड़े पहनाए जाते हैं, आप सभी ने अपने आस पड़ोस में अपने घर में देखा होगा कि छोटे बच्चों को किस तरीके से कपड़े पहनाए जाते हैं। बच्चे भागते रहते हैं तो उन्हें पैर के बीच में पकड़ के दबा के कपड़े पहनाने पड़ते हैं, तो उसी तरीके से वो पहनाती है। अब ये तो पहला हो गया छंद हमने पढ़ लिया। दूसरा क्या है, दिवाली के अवसर पर शाम होते ही पुतले व पुते और सजे हुए घर सुंदर लगते हैं। दिवाली के समय क्या होता है, हम सभी के घर व्हाइट वॉश होता है ना, और हम लोग डेकोरेशन भी बहुत अच्छी करते हैं, तो घर कैसे एकदम साफ सुथरे से सुंदर से लगते हैं, वैसे दिखते हैं। चीनी मिट्टी के खिलौने बच्चे को खुश कर देते हैं। चीनी मिट्टी के खिलौने, छोटे छोटे खिलौने उस समय आते हैं, तो वो बच्चे को जब मिलते हैं तो बहुत खुश हो जाता है कि उसे टॉय मिल गया है। वह बच्चों के छोटे से घर में दीपक जलाती है। तो एक ट्रेडिशन है दिवाली के समय में कि एक छोटा सा घर रखा जाता है, उस घर में दीपक वीपक भी जलाए जाते हैं, तो वो दीपक जलाती है, जिससे बच्चों के सुंदर चेहरे पे दमक आ जाती है। आसमान में चांद देखकर बच्चा उसे लेने की जिद पकड़ लेता है। अब क्या है, उस नेक्स्ट में क्या बताया कि एक बच्चा, जो बच्चा है वो आसमान में चांद देखता है और बोलता है कि नहीं मुझे ये खिलौना चाहिए। अब वो जिद कर गया, अब माँ भी परेशान, तो वो क्या करती है, माँ उसे दर्पण यानी कि शीशा, मिरर, मिरर में प्रतिबिंब प्रतिबिंब दिखाती है। यानी कि चांद आसमान में, वो शीशा जो है वो चांद के, चांद जो है वो शीशे में दिखने लगता है, उसका अक्स दिखने लगता है, तो वो दिखने लगता है, रिफ्लेक्शन आ जाता है। तो उसको दिखाती है कि ये देखो चांद आ गया है, और उसे कहती है दर्पण में चांद उतर आया है। रख अब उसके बाद क्या है, रक्षाबंधन की बात बताई गई है। आखिरी छंद में क्या है, रक्षाबंधन की बात बताई गई। रक्षाबंधन एक मीठा बंधन है। रक्षाबंधन के कच्चे धागों पर बिजली के लच्छे हैं, यानी कि जो धागे होते हैं उस पे सिमर सिमर से बहुत चमकीले सी चीजें लगी रहती है ना, तो वो कैसे बताए गए हैं, बिजली के लच्छों की तरह दिखाई गए। जैसे बिजली चमकती है ना, कैसे स्पार्क होता है, तो उसी तरीके से बताया गया है कि वो लच्छे भी कैसे चमक रहे हैं, जैसे बिजली चमकती है। सावन में रक्षाबंधन आता है। सावन का जो संबंध झीनी घटा से है, सावन में बहुत पानी बरसता है ना, तो सावन का महीना मतलब बारिश का महीना, तो जो सावन के महीने का बारिश से है, घटा से है, घटा का जो संबंध बिजली से है, अब घटा छाएगी तो बिजली भी चमकेगी, तो बिजली से है, वही संबंध भाई का बहन से है। तो जिस तरीके से इन सबको अलग नहीं किया जा सकता, उसी तरह भाई को बहन से भी अलग नहीं किया जा सकता है। तो ये हमने रुबाई के सार को समझा। अब हमारे पास जो आएगी वो है गजल। इसी पार्ट में दो दू, दूसरा भी दिया गया है गजल। अब इस गजल को हम समझते हैं, गजल में क्या दिया गया है। अब गजल क्या होता है, ये अलग अलग शेर होते हैं, शायरों द्वारा कहे जाते हैं, अलग अलग शेर होते हैं जिन्हें एक गीत टाइप में यानी कि गजल में पिरो दिए जाते हैं। ये एक दूसरे से स्वच्छंद पूरी तरीके से अलग होते हैं। क्या दिया है, नौरस गुच्छे पंख रखियों की नाजुक गिरहें खोले हैं, या उड़ जाने को रंगो बू गुलशन के गुलशन में पर तोले हैं। तारे आंख झपकावे हैं जर्रा जर्रा सोए हैं, तुम भी सुनो हो यारों शब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। हम हो या किस्मत हो हमारी, दोनों को एक ही काम मिला, किस्मत हमको रो लेवे है, हम किस्मत को रो ले हैं। जो तुमको बदनाम करे काश वे इतना सोच सके, मेरा पर्दा खोले है या अपना पर्दा खोले है। ये कीमत भी अदा करें हम बदरुस्ती ए होशो हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाने भी होले हैं। तेरे गम का पासे अदब है कुछ दुनिया का ख्याल भी, सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं। फितरत का कायम है तवाजुन आल, आलमे हुस्नो इश्क में भी, उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं। आबो ताब अश आयार न पूछो तुम भी आंखें रखो रखो ओ हो, ये जगमग बैतों की दमक है या हम मोती रोले हैं। आखिर में है, ऐसे में तू याद आए अंजुन में मैं के रिंदों को, रात गए गर्दू पे परिश्ते बाबे गुनाह जग खोले हैं। सदके फिराक एजाजे सुखन के कैसे उड़ाली ये आवाज, इन गजलों के पर्दों में तो मीर की गजलें बोले हैं। तो लास्ट में क्या बताते हैं, अपनी गजलों को मीर की गजलों के साथ कंपेयर करते हैं फिराक जी। तो अब इस पूरी गजल के हम सार, पहले प्रतिपाद फिर सार को समझते हैं।
तो प्रतिपाद्य क्या है? रुबाइयों की तरह फिराक की गजलों में भी हिंदी समाज और उर्दू शायरी की परंपरा भरपूर है। यानी कि इन्होंने हिंदी का भी बहुत अच्छे से समावेश किया है अपनी शायरी में। खाली उर्दू फारसी का और अरबी का ही नहीं, वो हिंदी का भी समावेश बहुत ही अच्छे से करते आए। इस गजल में दर्द और पीड़ा के साथ साथ शायर की ठसक भी अंतर्निहित है, यानी कि वो सिर्फ अपने जज्बातों को निकालकर यहाँ पर सामने रख रहे हैं और अपने अपने अक्ष को भी बता रहे हैं कि वो खुद भी कैसे। तो चलिए अब इस सार को समझते हैं इस पूरी गजल के। इस गजल के माध्यम से शायर कहता है कि लोगों ने हमेशा उस पर कटाक्ष किए हैं और साथ ही उसकी हिम्मत में कभी भी उसका साथ नहीं दिया। मतलब उसकी किस्मत ने भी उसको कभी साथ नहीं दिया, लोग भी उसको करते रहे और उसकी किस्मत भी उसको हमेशा दगा देती रही है। गम उसके साथ हमेशा रहा है, यानी तकलीफ गम जो भी है उसके साथ हमेशा रहता है। उसे लगता है जैसे रात का सन्नाटा उसे बुला रहा है। शायर कहता है कि इश्क वही कर सकता है जो अपना सब कुछ खो देता है, यानी कि प्यार, प्यार ऐसा है जिसमें कुछ भी खो जाने का डर हमें नहीं हो। तो यहाँ पर क्या है, प्यार वही व्यक्ति कर सकता है जिसे जो अपना सब कुछ खोने की हिम्मत रखता है। जब शराबी शराब पिलाते जब शराबी शराब पिलाते हैं तो उसे अपनी प्रेमिका की याद आ जाती है, यानी कि शराबी जो लोग होते हैं वो शराब जब पीते हैं तो उन्हें अपनी पुरानी पुरानी आशिकी वगैरह सब कुछ याद आ जाती है। अंतिम शेर में वह स्वीकार करता है कि उसकी गजलों पर मीर की गजलों का प्रभाव है। मीर भी गजलों बहुत बड़े शायर हैं तो उनकी भी बहुत सारी गजलें हैं। तो ये बताया गया है कि किस तरीके से मीर की गजलों पर भी मीर की गजलों का प्रभाव फिराक की गजलों पर मिलता है। तो ये जो गजलें हैं, रुबाइयां हैं, इनका डिटेल एक्सप्लेनेशन पहले भी करा चुके हैं, तो उन्हें आप लाइन बाय लाइन हम पहले हमने पढ़ाया है तो उसे आप ज़रूर देख लीजिएगा। ये तो सिर्फ एक रिवीजन है, लेकिन रिवीजन भी आपको बहुत कुछ चीज़ें समझाता है। पहले एक्सप्लेनेशन पूरा डिटेल से समझिए, उसके बाद रिवीजन हम करते हैं। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को हम देखते हैं। पहला जो प्रश्न है, रुबाइयां, रुबाइयों के आधार पर घर आंगन में दिवाली और राखी के दृश्य बिंब को अपने शब्दों में समझाइए। तो रुबाइयों में देखिए दीपावली के बारे में बताया गया है, घर आंगन में दीपावली और राखी यानी कि रक्षाबंधन का जो दृश्य हमको समझाया गया है वो एक दृश्य बिंब के तौर पर समझाया गया है कि रंगे पुते घर हैं, स्वच्छ हैं, दिए जल रहे हैं, तो ये सब चीजें क्या है हम आंखों से देखते हैं, तो ये दृश्य बिंब है यहाँ पर। इसी दृश्य बिंब को हमें अपने शब्दों में यहाँ पर बयां करना है। तो कैसे लिखेंगे इसको? कवि दीपावली के त्योहार के बारे में बताते हुए कहता है कि इस अवसर पर घर में पुताई की जाती है।
तथा उसे सजाया जाता है, जो सभी के घर में होता है भाई, व्हाइट वॉश भी होती है और डेकोरेशन भी होता है, सभी होता है। घरों में मिठाई के नाम पर चीनी के बने खिलौने आते हैं। आप लोग देखो दीपावली में छोटे छोटे चीनी के बने आते हैं। रोशनी भी की जाती है। बच्ची के छोटे से घर में दिए जलाने से माँ के मुखड़े पर चमक में नई आभा आ जाती है। भाई बच्चे खुश होते हैं तो माँ को अपने आप चेहरे पे हंसी खुशी आई जाती है। रक्षाबंधन का त्योहार हर सावन के महीने में आता है। इस त्योहार पर आकाश में हल्की घटाएं छाई होती हैं। राखी के लच्छे भी बिजली की तरह चमकते हुए प्रतीत होते हैं। जैसे आसमान में सावन में रक्षाबंधन आता है, घटा छाती है, बिजली चमकती है, उसी तरह राखी के रक्षाबंधन में जो राखी के लच्छे होते हैं वो भी बिजली की तरह चमकते से प्रतीत होते हैं। तो इन्हें आपको एक सिंपल लैंग्वेज में अपनी तरह से बना के लिखना है, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या दो है, फिराक की गजल में प्रकृति को किस तरह चित्रित किया गया है। जो उन्होंने गजल हमको पढ़ाई है उसमें प्रकृति का भी दर्शन बताया गया है। उन्होंने किस तरीके की प्रकृति का दर्शन बताया है उसे आपको यहाँ शब्दों में बताना है। क्या है, फिराक की गजल के प्रथम दो शेर प्रकृति का वर्णन को प्रकृति के वर्णन को समर्पित है। पहले दो शेर, प्रथम शेर में कलियों के खिलने की प्रक्रिया का भावपूर्ण वर्णन है। कवि इस शेर को नव रसों के आरंभ करता है। नौ रस होते हैं ना, हम लोग काव्य में हम लोगों ने नौ, पहले नौ हुआ करते थे, अब ग्यारह रस होते हैं। तो कलियों को खिलने के नौ रसों से जो है वो चित्रित किया हुआ है उन्होंने। हर कोमल गांठ के खुल जाने से कलियों का खिलना और दूसरा प्रतीकात्मक अर्थ भी है। अब यहाँ पे क्या है, कलियों का खिलना और दूसरा कि सब बंधनों से मुक्त हो जाना। कलियां खिलती हैं क्या है, सब बंधनों से मुक्त हो जाती हैं, संबंध सुधर जाते हैं। इसके बाद कवि कलियों के खिलने से रंगों और सुगंध के फैल जाने की बात करता है कि कलियां खिलती हैं तो चारों तरफ रंग भी गुजर जाते हैं, भाई तरह तरह के रंग होते हैं फूलों के, वो होते हैं, चारों तरफ सुगंध फैल जाती है। पाठक के समक्ष एक बिंब उभरता है। बिंब मतलब आप पाठक हम हैं, हम पाठक हैं, हम पढ़ रहे हैं, तो हमारे सामने भी एक बिंब उभरेगा, चाहे वो दृश्य बिंब हो, है आपका श्रवण बिंब हो, हम्म नासिका बिंब हो, स्पर्श बिंब हो, कोई ना कोई एक बिंब जरूर। अब जो अगर सुगंध फैलेगी तो क्या होगा, हमारा नासिका बिंब होगा। तो अब फूलों के खिलने रंग बिरंगे देखने से क्या होगा हमारा, वो होगा हमारा दृश्य बिंब। तो इस तरीके से हमारे सामने क्या आ रहा है, अलग अलग तरह के बिंब उभर कर आते हैं। वह सौंदर्य और सुगंध दोनों को महसूस करता है, यानी कि हम सौंदर्य भी महसूस कर रहे हैं, देख पा रहे हैं, और सुगंध भी महसूस कर रहे हैं, यानी कि दोनों ही बिंब हमारे सामने बड़े ही अच्छे तरीके से प्रस्तुत हो रहे हैं।
चलिए आपको देखते हैं question number three. Question number three में क्या है? फिराक की रुबाइयों में उभरे घरेलू जीवन के बिंबों का सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। अब जो रुबाइयां हैं उसमें घरेलू जीवन भी बताया गया है, है ना, किस तरीके से बच्चे को प्यार किया जा रहा है, सफाई हो रही है, दिए जलाए जा रहे हैं, तो कई तरीके के घरेलू बिंब उसमें प्रस्तुत हुए, उनको भी हमें यहाँ पर बताना है। फिराक की रुबाइयों में घरेलू जीवन का चित्रण हुआ है। इन्होंने इन्होंने कई बिंब उकेरे हैं। जैसे एक बिंब में माँ छोटे बच्चे को अपने हाथ से झुला रही है, बच्चे की तुलना चांद से की गई है। हम्म तो ये क्या है, जो भाई छोटे छोटे जो कार्य होते हैं घर के अंदर, बच्चे को प्यार करना, झुलाना, ये सब भी घरेलू। अब झुलाने का जो है वो हम बच्चे को झुलाते हैं तो क्या दृश्य बिंब हमारे सामने प्रस्तुत किया है। दूसरे बिंब में माँ बच्चे को नहलाकर कपड़े पहनाती है तथा बच्चे उसे प्यार से देखता है। तीसरे बिंब में बच्चे द्वारा चांद लेने का जिद करना तथा माँ द्वारा दर्पण में चांद दिखाना, कवि द्वारा बच्चे को बहलाने की कोशिश बताया गया है। ये सभी बिंब घरेलू जीवन में पाए जाते हैं। अब बच्चा चांद के लिए जिद करेगा, चांद तो आ नहीं सकता, तो उसको बहलाने के लिए क्या, शीशे में चांद को दिखाया गया जिससे बच्चा जो है बहल जाए, ऐसी कोशिश करी जाती है। अब आते हैं प्रश्न संख्या चार पे। क्या दिया है? पाठ्य पुस्तक में संकलित फिराक गोरखपुरी की गजल का केंद्रीय भाव लिखिए। तो जो गजल हमारे सामने प्रस्तुत की गई है इसका केंद्रीय भाव यानी कि सेंटर पॉइंट क्या चीज हमको समझाने की कोशिश की गई है, हमें ये चीज स्पष्ट करना है। तो क्या दिया है? फिराक गोरखपुरी ने गजल में दर्द व कसक का वर्णन किया। उनके जीवन में जो दर्द रही है, जो कसक रहा है, ये उसका वर्णन कर रहे हैं। उसमें बताया है कि लोगों ने उसे सदा ही ताने दिए, यानी कि उसको हमेशा कोई ना कोई ताने ही मिलते रहे। उसकी किस्मत ने उसे दगा दिया, सब चीजें उसकी किस्मत हमेशा उसे दगा देती रही। दुनिया में केवल गम ही था जो उसके पास रहा। दुनिया में भाई खुशी और गम दोनों ही होते हैं, लेकिन उसके हिस्से सिर्फ क्या आया, गम ही आया था। उसे लगता है जैसे रात के सन्नाटे में कोई बोल रहा है। सन्नाटा क्या होता है, जो लोग दुखित होते हैं वो रात उनके लिए बहुत भारी होती है, तो वही चीज हुई है, अब उनको वो चीज बहुत ही तकलीफदेह लग रही है। इश्क के बारे में शायर का कहना है, इश्क वही पा सकता है जो अपना सब कुछ दांव पर लगा दे। यानी कि उसने भी इश्क किया लेकिन उसने सब कुछ दांव पर लगा दिया था। कवि की गजलों पर मीर की गजलों का प्रभाव है। यह गजल इस तरह बोलती है जिसमें दर्द भी है, एक शायर की ठसक भी है और साथ ही काव्य शिल्प की वह ऊंचाइयां हैं जो गजल की विशेषता मानी जाती हैं। तो इसमें काव्य शिल्प भी बड़ा अच्छा है, हम्म और साथ ही जो बिंब प्रस्तुत कर रहे हैं वो भी बड़े अच्छे हैं। कवि की जीवन में जो दुख आए हैं, गम आए हैं, तकलीफें आई हैं, उसको बोला कि मेरे जीवन में सिर्फ यही आया, मुझे कुछ और नहीं मिला, तो वो सारी चीजें भी उन्होंने इसमें बताया। तो केंद्रीय भाव क्या है?
शायर के जीवन में, यानी कि जो शायर हैं हमारे फिराक गोरखपुरी, उनके जीवन में आने वाले दुख और तकलीफें जो सिर्फ उनके जीवन में यही मिला है, वही सारी चीजें इन्होंने हमारे सामने इस गजल के माध्यम से प्रस्तुत किया है। तो यही क्या है, गजल का केंद्रीय भाव है। गजल की जो काव्य सौंदर्य है वो जो है इसके सौंदर्य को और बढ़ा दे, जिस तरीके से उसमें शब्दों का बयां होना, जो चीज़ें उसमें प्रयोग की गई हैं उसकी वजह से गज़ल बहुत ही सुंदर समझ में आती है। हम पढ़ते हैं तो हमको भी बड़ा अच्छा महसूस होता है। तो ये सारी चीज़ें उसके सौंदर्य को और ज़्यादा बढ़ा देती। pehalwan ki dholak कहानी फणीश्वरनाथ रेणु जी द्वारा लिखी गई है, प्रसिद्ध कहानी है। इस कहानी में लेखक ने अपने गांव, अंचल एवं संस्कृति को सजीव कर दिया है। यानी कि वो जिस गांव में जहां से पले बड़े हैं वो सब चीज़ें हमारे सामने रखी है उन्होंने। ऐसा लगता है मानो हर एक पात्र वास्तविक जीवन में जी रहा है। तो कहानी को ऐसे शब्दों में पिरो के हमारे सामने रखा तो जैसे लगता है कि सारे पात्र हमारे सामने जीवित हो उठे, हमको ऐसा प्रतीत होता है। तो सभी सजीव हैं। कहानी का प्रारंभ pehalwan ki dholak के बजने से होता है। यानी कि जो हम कहानी जहां से शुरू होती है वहां पे पहलवान की पहलवान जो है वो ढोलक बजा रहा है, वहां से कहानी शुरू हुई है। गांव में महामारी फैली हुई है, रात में वातावरण में शांति है। कभी-कभी झोपड़ी से कराहने व कै करने की आवाज तथा कभी-कभी बच्चों के रोने की आवाज आती थी। अब जब पहलवान की ढोलक बज रही है तो उसके आसपास का परिदृश्य क्या है, कहाँ जो गांव है वहां महामारी फैली हुई है, मतलब जिसको हम बोलते हैं आपको पैंडेमिक का टाइम जो होता है वैसा आया हुआ है। चारों तरफ पूरे गांव में सन्नाटा है, कहीं कहीं से बीच बीच में किसी झोपड़ी से कराहने यानी कि दर्द से जैसे आह करके आवाज़ आती है ना, उस तरीके से आवाज़ आ रही है। कै करने यानी कि वोमिट करने, उल्टी करने की आवाज़ें आ रही हैं। बीच बीच में बच्चे भी अपनी माँ को पुकार लेते हैं, कभी कभी रोने की आवाज़ आ जाती है, वरना अदरवाइज पूरे गाँव में सन्नाटा है, किसी तरह की कोई आवाज़ और नहीं आती है। मगर पहलवान की ढोलक उस सन्नाटे को चीर रही है, ढोलक बज रही है। ऐसे समय में पहलवान की ढोलक संध्या से प्रातः काल तक एक ही गति से बजती रहती है। यही आवाज मृत गांव में संजीवनी शक्ति रहती है। तो कहने का मतलब है शाम से लेकर सुबह तक ये ढोलक बजती रहती है और ये सभी लोगों में संजीवनी यानी कि जीने की एक चाह, क्योंकि चारों तरफ मौत का तांडव है। मतलब एक रात में कम से कम एक दिन में आप बोलोगे तो चार से पांच शव एक गांव से उठ रहे हैं, यानी कि इतने सारे लोग मर रहे हैं। उस कंडीशन में क्या हो रहा है कि जो पहलवान की ढोलक जो है लोगों में कहीं ना कहीं नई आशा फूंकती है कि नहीं, हमें लड़ना है, इस महामारी से लड़ना है, हम जीतेंगे। तो ये सभी चीजें कोशिश सब लोग कर रहे हैं।
पहलवान के जीवन के बारे में फणीश्वरनाथ रेणु जी ने बताया है। अब पहलवान जो सभी पूरे गांव को प्रेरणा दे रहा है, सब कुछ कर रहा है, उसके जीवन के बारे में रेणु जी ने क्या हमको बताया है, क्या कहते हैं। नौ वर्ष की आयु में ही पहलवान के माता-पिता की मृत्यु हो गई और उसका पालन पोषण उसकी विधवा सास द्वारा किया गया। तो अब क्या था, जब वो नौ वर्ष का था पहलवान, तभी उसके माता-पिता की मृत्यु हो गई। अब वो छोटा बच्चा था नौ वर्ष में, तो भाई कोई पालन पोषण के लिए चाहिए था। तो उसकी जो सास थी, यानी जिससे उसके, उसका विवाह हुआ था पहलवान का, उसकी माँ ने उसका पालन पोषण किया था, तभी से उनके साथ रहने लगा। सास पर हुए अत्याचारों को देखकर लुट्टन को बदला लेने के लिए अपने शरीर को मजबूत बनाना शुरू कर दिया था। अब जो पहलवान था उसका नाम क्या था, लुट्टन पहलवान। अब गांव वाले उसकी भाई विधवा सास थी तो तरह तरह के अत्याचार करते थे, सब करते थे, और ये लुट्टन को देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। अब वो खुद एक बच्चा था, तो अब इन सबसे भिड़ने के लिए उसने ये सोचा कि अब मैं पहलवान बनूंगा, लड़ने के लिए ताकत चाहिए। तो उसने बचपन से ही अपने शरीर को बलिष्ठ करना शुरू कर दिया। खाना पीना, कसरत, जो कुछ वो कर सकता था उसने वो सब करना शुरू कर दिया ताकि वो पहलवान बन जाए और उसके सास के ऊपर जो जो लोग अत्याचार करते हैं उनसे वो बदला ले सके। वह गांव में पहलवानी करने लगा और एक बार श्याम नगर के दंग, श्याम नगर में दंगल देखने गया था। तो अब पहलवान बन गया भाई, बलिष्ठ हो गया धीरे धीरे, तो गांव में भी भाई पहलवानी करने लगा। फिर एक बार श्याम नगर में दंगल हुआ। दंगल का मतलब होता है कि कुश्ती का एक अखाड़ा लगता है। जैसे अब छोटे छोटे हम लोग यहाँ ओलम, ओलंपिक होता है, ओलंपिक होता है, वहां पे भी क्या होता है, हर तरह के गेम होते हैं, लेकिन जो दंगल होता है, दंगल में सिर्फ और सिर्फ कुश्ती होती है। ये छोटे छोटे तौर पर हर गांव, चार पांच गांव के बीच में एक दंगल हो जाता है, इस तरीके से लगता है। तो श्याम नगर में वो दंगल लगा। वहां उसने ढोलक की आवाज को अपना गुरु मानकर शेर के बच्चे चांद सिंह नाम के पहलवान को हराया। तो वहां पर एक जो है पहलवान आया था, कौन आया था, चांद सिंह। उसको शेर के बच्चा बोला जाता था। क्यों? क्योंकि वो अभी तक सभी को पराजित करते आया था। अब उसके साथ जो है वो लुटन भिड़ जाता है। उसी समय वहां पे ढोलक बज रही होती है, तो इसने अभी तक किसी को उस्ताद तो बनाया नहीं था, मतलब गुरु बनाया नहीं था, कौन उसको टीच करे। तो वो ढोलक की थाप को उसने अपना गुरु मान लिया। धड़क दिक धा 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 करके जो भी उसकी आवाज निकलती वो उसको प्रेरणा देती, और इसी प्रेरणा से वो चांद सिंह से भिड़ गया और चांद सिंह को पहलवानी में परास्त कर दिया। जो अभी तक किसी से नहीं हारा था, लुट्टन को उसने लुट्टन को उसने परास्त कर दिया, पहलवान को हराया। उसके बाद राजा ने उसे राज पहलवान घोषित कर दिया। अब जब राजा को भाई, राजा ने देखा इतने बड़े पहलवान को उसने हरा दिया, तो राजा भी बड़े भाई इंप्रेस हुए उससे, और उस उन्होंने क्या किया, राजा ने उसको बना दिया राज पहलवान।
अब उसका पालन पोषण राज दरबार में होने लगा। कहाँ होने लगा? राज दरबार में। अब वो गांव से उठ के कहाँ चला गया? पूरा परिवार सहित वो कहाँ रहने लगा? राज दरबार में रहने लगा। फिर उसने काले खां जैसे प्रसिद्ध पहलवान को हराकर अपने आप को अजय पहलवान घोषित कर दिया। फिर एक पहलवान और था, उसका नाम था काले खां। लुट्टन ने उसको भी हरा दिया। अब वो अजय घोषित हो गया, मतलब अभी अभी तक कोई भी लुट्टन को नहीं हरा पाया, तो लुट्टन क्या हो गया? अजय हो गया। अपने आप को उसने अजय पहलवान घोषित कर दिया। इस प्रकार पंद्रह वर्ष बीत गए। लुट्टन अजय बना रहा और अपने बेटे को पहलवानी की शिक्षा देने लगा। पंद्रह वर्ष तक वो राज दरबार में रहा। उसके वहां दो बेटे हुए, दोनों बेटों को भी उसने वहीं पर पहलवानी की शिक्षा दी। वह अपने बेटे को ढोलक के प्रताप से अजय बनाने की शिक्षा देता रहा, लेकिन राजा की मृत्यु के बाद राजकुमार विलायत से आने के बाद पहलवान के खर्चों को देखकर उसने दरबार से हटा दिया। अब क्या हुआ, अपने बच्चों को पाल रहा था, उनको भी पहलवानी सिखा रहा था, ढोलक के प्रताप को समझा रहा था, सब कुछ हो रहा था। लेकिन क्या हुआ, राजा की मृत्यु हो गई आकस्मिक। अब उसके बाद राजकुमार जो विलायत में यानी कि विदेश में पढ़ रहे थे वो वापस आ गए। उन्हें पहलवान में कोई इंटरेस्ट नहीं था, तो उन्होंने को लगा कि ये फिजूल खर्च हो रहा है, उन्होंने पहलवान को हटा दिया, यानी कि अब उसे राज दरबार छोड़कर जाना पड़ा लुट्टन और पूरे परिवार को। अब क्या हुआ, विवश होकर वह अपने गांव लौट आया। अब जो पहले गया था वापस अपने गांव आ गया और आकर वह उसे, उसे अपने बेटे ग्रामीण बच्चों को कुश्ती सिखाने लगा। और क्या किया, फिर उसके बाद ग्रामीण के ग्रामीण गांव वालों के जो बच्चे थे उनको कुश्ती सिखाने लगा। लेकिन ग्रामीणों में अरुचि के कारण पहलवान के बेटे मजदूरी करने लगे। अब क्या हुआ, उसके बेटे ग्रामीण लोगों को जो मजदूरी सिखा रहे थे तो लोगों में मतलब पहलवान पहलवानी को लेकर इतना इंटरेस्ट नहीं था। तो भाई धीरे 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 बच्चे कम होने लगे शिक्षा लेने के लिए। तो अब क्या करते भाई, पेट पालने के लिए कुछ तो चाहिए। तो उन्होंने क्या करना, उनके दोनों बच्चों ने मजदूरी करना शुरू कर दिया, मतलब लेबर बन गए वो। लेकिन अकस्मात सूखा और महामारी के कारण एक एक करके लोग मरने लगे। अब तुरंत ही सूखा पड़ा और वहां पे महामारी फैल गई, बहुत करके लोग मरने लगे। इस प्रकार उसके दोनों बेटे महामारी की चपेट में आ गए और वह उन्हें उठाकर नदी में बहा आया। अब उनके दोनों बेटों को भी वो महामारी लग गई और दोनों बेटे मर गए। दोनों बेटों को एक कंधे पे एक पर दूसरे कंधे पे दूसरे बेटे को उठाकर जाके वो नदी में बहा आया अपने दोनों बेटों को। पुत्रों की मृत्यु के बाद भी वह ढोलक बजाता रहा। अब ये हुआ कि भाई पुत्र गुजर गए तो उसे बड़ी तकलीफ होगी, ऐसा कुछ नहीं, तकलीफ तो हो रही थी, लेकिन उस दुख में भी उस ढोलक को उसने प्रेरणा मानकर कभी भी बजाना नहीं छोड़ा, वो ढोलक बजाता ही रहा। तो लोगों में हिम्मत बढ़ी, लेकिन चार पांच दिन बाद ढोलक बजनी बंद हो गई। अब क्या हुआ, अब वो ढोलक जब उसके भाई उसका बेटा ख़त्म हो गया, सब कुछ हो गया, तो ये होगा कि भाई उसको तकलीफ होनी चाहिए, लेकिन नहीं, वो तब भी ढोलक बजाता रहा और दूसरे लोगों को प्रोत्साहित प्रेरित करता रहा कि नहीं, इस महामारी से लड़ो। बजाता रहा, लेकिन चार पांच दिन बाद क्या हुआ, वो ढोलक भी बजनी बंद हो गई। एक एक रात वो ढोलक नहीं बजी। तब क्या हुआ, सुबह लोगों ने देखा तो पहलवान की लाश चित पड़ी थी, यानी कि वो पेट के बल गिरा पड़ा हुआ था जमीन पर, वो मर चुका था, उसकी लाश थी। एक शिष्य ने कहा कि गुरु ने कहा था कि उसकी मौत के बाद उसके शरीर को चित चिता पर पेट के बल लिटाया जाए, लेकिन वह कभी चित नहीं हुआ और चिता सुलगाने के समय ढोल बजते रहना चाहिए। इस प्रकार पहलवान के अंत के साथ कहानी का अंत हो जाता है। तो अब क्या होता है, जब बजनी बंद हो गई ढोलक तो गांव वाले देखने पहुंचते, भाई क्यों भाई डेली रात में बजती थी, आज क्यों नहीं बजी? तो देखते हैं तो वो पहलवान मर चुका था और मुंह के बल यानी पेट के बल वो लेटा हुआ था। अब तो तभी उसका एक शिष्य वहां पे बोलता है कि गुरुजी ने बोला था कि मेरी जो बॉडी है, जो चिता जलाई जाए, मेरी बॉडी वहां पर चित नहीं कर, क्योंकि मैं कभी चित नहीं हुआ, मतलब किसी से नहीं हारा हूँ, तो मुझे पेट के बल ही चिता चिता पे लिटाया जाए और जब चिता सुलगाई जाए यानी कि उसमें अग्नि दी जाए तो उस समय ढोल ज़रूर बजते रहने चाहिए, क्योंकि ये ढोल ही जो है उनको प्रेरित करते रहे इस ताउम्र। तो इस तरीके से पहलवान की शुरुआत से लेकर अंत तक की कहानी हमारे सामने फणीश्वरनाथ रेणु जी ने रखी है। ये कहानी हमें ये प्रेरणा देती है कि मुसीबतें सभी की ज़िंदगी में, अच्छा बुरा वक्त सभी की ज़िंदगी में आता है, लेकिन हमें हिम्मत कभी नहीं सोनी चाहिए। जैसे पहलवान के समय में उसको नौ वर्ष के समय में उसको मुसीबत आई, उसने उस मुसीबत से प्रेरणा ली, वो पहलवान बना। फिर उसका अच्छा वक्त आया जो पंद्रह साल उसने राजमहल में बिताए, फिर उसके साथ बुरा वक्त आया, उस बुरे वक्त में भी उसने हिम्मत नहीं हारी। तो यही चीज़ इस कहानी से हमें प्रेरणा मिली है। तो ये कहानी के सार को हमने समझ लिया। चलिए अब हम देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स को। पहला प्रश्न हमारे सामने है, गांव में फैली बीमारी से उत्पन्न गांव की दशा का चित्रण कहानीकार ने किस प्रकार किया है? तो गांव में जो बीमारी फैली हुई है उसका चित्रण कहानीकार ने किया है, आपको वही वर्डिंग्स यहाँ पर इस्तेमाल करनी है जैसा दिया है। गांव में महामारी ने पांव पसार लिए थे, चारों ओर मौत का भयानक तांडव फैला था। रेणु लिखते हैं कि सियारों का क्रंदन और चेचक की डरावनी आवाज कभी-कभी निस्तब्धता को अवश्य भंग कर देती थी। गांव की झोपड़ियों से कराहने और कह करने की आवाजें हरे राम हे भगवान की टेर अवश्य सुनाई पड़ती थी। बच्चे कभी-कभी निर्मल कंठों से मामा पुकार कर रो पड़ते थे। तो ये जो शब्द रेणु जी ने कहानी में इस्तेमाल किए ना, आपको वो ही लिखने हैं यहाँ पर। यहाँ पे आपको अपनी वर्डिंग नहीं बताई, पूछा क्या है कि कहानीकार ने जिस प्रकार किया है आपको उसी प्रकार करना है, तो वैसे ही यहाँ पर आप करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मैनेजर और सिपाहियों ने लुट्टन पहलवान को चांद सिंह से लड़ने से मना कर दिया था तो लुट्टन ने क्या कहा? अब क्या हुआ था, जब लुट्टन दंगल में पहुंचा था ना तो चांद सिंह से सभी ने उसको लड़ने की परमिशन, राजा भी परमिशन नहीं दे रहे थे, मैनेजर भी परमिशन नहीं दे रहे थे, तो वो अड़ गया था कि नहीं हम चांद सिंह से लड़ेंगे। तो उसने क्या कह के राजा साहब को मनाया था कि नहीं हम वो मान जाए और हम चांद सिंह से लड़ लें। तो क्या कहा था उसने, मैनेजर और सिपाहियों की बातें सुनकर लुट्टन सिंह गिड़गिड़ाने लगा, मतलब बहुत ही रिक्वेस्ट करने लगा कि नहीं मुझे दंगल में भाग लेने दो, चांद सिंह से लड़ने दो। तो वो रिक्वेस्ट वो बार बार करने लगा था। वह राजा साहब के सामने जा खड़ा हुआ। उसने कहा, दुहाई सरकार, पत्थर पर माथा पटक कर मर जाऊंगा लेकिन लड़ूंगा अवश्य सरकार। वह कहने कहने लगा, लड़ेंगे सरकार, हुक्म हो सरकार। तो उसने बोला, मैं सर, माथा पटक कर मर लड़ जा, मर जाऊंगा मगर लड़ूंगा जरूर अवश्य सरकार। तो आप मुझे हुक्म दीजिए, आपके हुक्म से मैं ये पहलवानी करूंगा, मतलब मैं ये लड़ाई अवश्य करूंगा। तो ये चीज कहकर उन्होंने राजा को मनाया था। प्रश्न संख्या तीन है, क्या दिया गया है, राजा साहब ने लुट्टन को क्यों सहारा दिया, अंत में उसकी दुर्गति होने का क्या कारण था, अथवा पहलवान लुट्टन सिंह को राजा साहब की कृपा दृष्टि कब प्राप्त हुई, वह उन सुविधाओं से वंचित कैसे हो गया। तो अब क्वेश्चन आगे पीछे करके पूछा गया है, लेकिन आप सीरियल में दीजिए इसका जवाब कि सबसे पहले उसके साथ क्या हुआ, कैसे चीजें घटित होना शुरू हुई। सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने होंगे। क्या दिया, लुट्टन ने बचपन से ही कुश्ती सीखी थी, उसे चांद पहलवान को हरा दिया और श्याम नगर के मेले में दंगत ने उसे यह चमत्कार किया, यानी चांद नगर में हो रहा है और राजा को उसकी कृपा दृष्टि प्राप्त हो गई। तो कैसे कृपा दृष्टि प्राप्त हुई राजा की, ये आपने दे दिया आंसर। राजा साहब ने उसे आश्रय दिया, इसके बाद उसने सभी नामी पहलवानों को हरा दिया। अब वह दर्शनीय जीव बन गया था। पंद्रह साल तक राज दरबार में रहा। उसने दोनों बेटों को भी पहलवानी में उतारा। राजा साहब के मरने के बाद नए राजा घुड़सवारी में रुचि रखते थे। तो नए राजा कौन थे? उनके राजकुमार। तो वो किसमें रुचि रखते थे? घुड़सवारी में। तो पहलवानी उनके लिए फिजूल थी। तो उन्होंने क्या किया, उसने पहलवान उनके दोनों बेटों को राज दरबार से निकाल दिया। अब वह गांव आकर रहने लगा। फिर से वो कहाँ आ जाता है? अपने उसी गांव में, जहां उसे भोजन की मुश्किल मुश्किल से मिलना था। मतलब अब उसको भोजन भी पहले क्या भाई राज दरबार में तो बहुत अच्छा अच्छा पकवान मिलता था, पहलवान था, अच्छा खुराक भी थी। अब क्या था उसको, अब गांव में आकर भोजन भी बड़ी मुश्किल से मिलने लगा। महामारी ने उसके दोनों बेटों को ले लिया। उसके चार पांच दिन बाद वह भी मर गया। अब क्या हुआ, अब महामारी गांव में फैली, उसके बेटे मर गए और चार पांच दिन बाद वो भी मर गया। तो इस तरीके से कैसे उसको कृपा दृष्टि प्राप्त हुई, कैसे उसका अच्छा दिन बीता, फिर कैसे वो वहां से बेदखल हुआ, अंत में उसके साथ क्या हुआ, सभी क्वेश्चंस के आंसर इस तरीके से आप देंगे।
प्रश्न संख्या चार है, क्या है? pehalwan ki dholak कहानी के आधार पर बताइए कि महामारी फैलने पर चिकित्सा और देखरेख के अभाव में ग्रामीणों की दशा कैसी हो जाती है। pehalwan ki dholak उसकी, उनकी सहायता किस प्रकार करती है? तो अब जब महामारी गांव में फैली थी तो चिकित्सा का अभाव था, सभी लोग परेशान थे, तो ढोलक उस समय बजती थी तो उनको कैसे प्रोत्साहन मिलता था? तो जो अभाव थे आपको वो भी लिखने हैं और ढोलक किस तरीके से प्रोत्साहित करती थी आपको ये भी देना है जवाब। तो क्या दिया है? महामारी फैलने पर गांव में चिकित्सा और देख देख रेख के अभाव में ग्रामीणों की दशा दयनीय हो गई थी। भाई जब दवा नहीं मिलेगी, कुछ नहीं मिलेंगे, लोग पट पट करके मर रहे होंगे तो दयनीय दशा तो होगी। तो वही दशा उस समय वहां पर थी। लोग दिन भर खांसते कराते रहते, रोज दो चार व्यक्ति मरते थे। दवाओं के अभाव में उनकी मृत्यु निश्चित थी। शरीर में शक्ति नहीं रहती थी। पहलवान की ढोलक मृत्यु पाए प्राय शरीरों में आशा और जीवंतता भरती थी। वह संजीवनी शक्ति का कार्य करती थी। तो जिन लो, लोगों को लग रहा है कि हम मर जाएंगे, तो एक होता है ना मन से भी हम हार गए, तो वो भी बेचारे वो मन से हार गए थे। लेकिन जब पहलवान ढोलक बजाता था तो उनको प्रोत्साहन मिलता था कि नहीं हमें इस महामारी से लड़ना है और हम लड़ सकते हैं। ये चीजें उनको ढोलक से भाव प्राप्त होता था। तो क्या है namak कहानी रजिया सज्जाद जहीर द्वारा रचित एक उत्कृष्ट कहानी है। यह भारत पाक विभाजन के बाद सरहद के दोनों तरफ से विस्थापित लोगों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है। दिलों को टटोलने की इस कोशिश में उन्होंने अपने पराये देश परदेश की है। कहने का मतलब है क्या, हम ये जो कहानी लिखी, विभाजन हो गया, विभाजन के बाद लोगों के दिलों की क्या परिस्थितियां थी, ये इस कहानी के माध्यम से रजिया जी ने हमारे सामने रखी है। अपने पराये देश परदेश कुछ भी वहां पर मायने नहीं था, बस ये था कि जो दर्द सबके दिलों में था इस विभाजन का, वो भी निकलकर सामने आ रहा था। कई प्रचलित धारणाओं पर सवाल खड़े किए गए। विस्थापित होकर आई सिख बीबी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती हैं। तो क्या हुआ, जब विभाजन हुआ तो जो सिख बीबी हैं ये ला, लाहौर से कहाँ आ गई थी, भारत आ गई थी, भारत आकर रहने लगी थी। विभाजन में भाई हुआ था ना, भारत से बहुत से लोग पाकिस्तान गए और पाकिस्तान से बहुत से लोग कहाँ, भारत आए। तो उसी तरीके से सिख बीबी क्या हुई थी, वो लाहौर से आकर भारत में रहने लगी थी। और मगर आज भी विस्थापित हुए ना, विस्थापित हुए, विस्थापन का कारण बना वहां से यहाँ आने पे, लेकिन तब भी वो लाहौर को आज भी अपना ही वतन मान रही थी, मतलब भारत को उसको अपने वतन के रूप में वो स्वीकार अभी नहीं कर पा रही थी। और सौगात के तौर पर वहां का लाहौरी namak लाने के लिए फरमाइश करती हैं। अब क्या है, वहां पर, वहां से अब लाहौर को अपना वतन मानती हैं, तो अब वहां से कौन जा रहा है, सफिया। सफिया जो है वो जा रही होती हैं वहां लाहौर, तो वहां से बोलती हैं कि हमारे लिए लाहौरी namak लेते आना, ये उन्होंने फरमाइश करी।
सफिया का बड़ा भाई पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा पुलिस अफसर है। तो सफिया जा रही थी तो वहां पे उनके भाई क्या थे, पाकिस्तान पुलिस में एक बड़े अफसर थे। सफिया के नमक को ले जाने पर वह उसे गैर कानूनी ही बताता है, लेकिन सफिया वहां से नमक ले जाने की जिद करती हैं। वह नमक को एक फलों की टोकरी में डालकर कस्टम अधिकारियों से बचाना चाहती हैं। अब पुलिस वाले थे तो जब ये बात सफिया अपने भाई को बताती हैं कि भाई हमको नमक ले जाना है, लाहौरी नमक हमें भारत लेकर जाना है, तो उन्होंने बताया कि ये गैर कानूनी है, इसमें आप पकड़ जाएंगी, आप इसको नहीं ले जा सकती क्योंकि ये एक कस्टम में आप इसको रोक लिया जाएगा, आपको जेल भी हो सकती है, कई तरीके की बात बताई। तो भाई इसमें दोनों भाई बहनों में काफ़ी बहस भी हुई, लेकिन सफिया नहीं मानती, वो कहती कि नहीं हमें तो ले जाना है। तो वो क्या करती हैं कि वो एक फलों यानी कीनू की टोकरी होती है, उसमें नीचे की तरफ वो नमक को दबा देती हैं कि हम यहाँ छुपा के फलों की टोकरी में छुपा कर लेकर जाएंगे। सफिया को विस्थापित सिख बीबी याद आती हैं, जो अभी भी लाहौर को अपना वतन मानती हैं। अब भी उनके हृदय में अपने लाहौर का सौंदर्य समाया हुआ है। तो अब क्या हुआ कि जब वो कीनू की टोकरी में नमक छिपा देती हैं, अब नमक किसके लिए लेके जा रही थी, वो सिख बीबी के लिए लेके जा रही थी। तो इसी बात से उन्हें सिख बीबी की याद आ जाती है, क्योंकि जब उनसे वो भारत में मिली थी एक कीर्तन में, तो वहाँ पे भी उन लोगों के बीच में बात हो रही थी किस बात को लेकर, लाहौर की सुंदरता, वहाँ की चीज़ों के बारे में। तो वही वो याद करती हैं किस तरीके से सिख बीबी आज भी लाहौर को अपना वतन मान रही हैं और वहाँ की सारी बातें बखुशी याद करती हैं, उनको बड़ा ही अच्छा लगता है। सफिया भारत आने के लिए फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में बैठी थी। अब क्या हुआ, भारत आने के लिए लाहौर के फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में बैठी होती हैं। वह मन ही मन में सोच रही थी कि उनके कीनुओं की टोकरी में नमक है, यह बात केवल वही जानती है, लेकिन वह मन ही मन कस्टम वालों से डरी हुई थी। अब भाई होता है ना, हम अगर कोई गलत काम करें तो हमें अंदर डर लगता है कि नहीं, ये बात माना कि भले हमको ही पता होता है, किसी को नहीं पता होता, लेकिन गलत चीज़ में हमने की है तो हमारे अंदर डर रहता ही है। तो वही चीज़ सफिया के अंदर भी आ रही थी। अब कीनुओं की टोकरी के अंदर नमक छिपा हुआ है, ये बात सिर्फ सफिया जानती थी, कोई नहीं जानती थी। लेकिन तब भी उन्हें डर लग रहा था कस्टम ऑफिसर्स का कि अगर उन्होंने पकड़ लिया तो क्या होगा। इस चीज़ का डर उनके अंदर बहुत ज़्यादा था। कस्टम अधिकारी सफिया को नमक ले जाने की इजाज़त दे देता है। अब क्या होता है कि भाई जो कीनों की टोकरियों में नमक छिपा हुआ था, अब उन्होंने बोला कि अगर हम छिपा के लेके जाएंगे और पता चल गया तो वाकई भाई हम पकड़ सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, वहां में से नमक निकाला और कस्टम ऑफिसर जहां पर सारा चेकिंग हो रही थी वहां पर उस कस्टम ऑफिसर को नमक दे दिया कि ये नमक मैं ले जा रही हूँ।
तो उन्होंने बोला, उन्होंने कुछ नहीं और नमक ले जाने की इजाज़त दे दी। तथा दिल्ली को अपना वतन बताया तथा सफिया को कहता है कि जामा मस्जिद की सीढ़ियों को मेरा सलाम कहिएगा और उन खातून को यह नमक देते हुए, देते वक्त मेरी तरफ से कहिएगा लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। तो जो कस्टम ऑफिसर था वो दिल्ली का रहने वाला था और वो भी विस्थापित, विभाजन के बाद विस्थापित होकर लाहौर आ गया था। तो जो दर्द सिख बीबी के दिल में था वही दर्द उस कस्टम ऑफिसर के दिल में भी था। तो जब सफिया जो है वो नमक कस्टम ऑफिसर के सामने रखती हैं तो वो दे देता है इजाज़त कि नहीं ले जाइएगा। और कह, कहता क्या है कि जिस तरीके से सिख बीबी के लिए ये लाहौर उनका वतन है, उसी तरह से दिल्ली जो है वो उनका वतन है। माना विभाजन हो चुके हैं लेकिन हम लोग अभी भी एक दूसरे के साथ में हैं। तो नमक दीजिएगा और बोलिएगा और जामा मस्जिद की सीढ़ियों को, दिल्ली में जामा मस्जिद की सीढ़ियों को हमारा सलाम कहिएगा, वो ये चीज़ बोलता है। तो भाई इस तरीके से सफिया वहाँ से लाहौर से तो लाहौर के कस्टम से तो नमक लेकर निकल लेती हैं, लेकिन अभी जब भारत आएंगी तो फिर से कस्टम में उनको आना पड़ेगा। रेल में सवार होकर सफिया पाकिस्तान से अमृतसर पहुंच गई। वहां भी उनका सामना आ, सामान कस्टम वालों ने चेक किया। अब ठीक है भाई, वहां से लाहौर से चली थी तो लाहौर में कस्टम वालों ने चेक किया। अब जब यहाँ अमृतसर में आएंगी, यहाँ उतरेंगी तो यहाँ पे भी कस्टम वाले उनके सामान को चेक करेंगे। भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्ता ने सफिया से कहा, अब सफिया ने जो काम लाहौर में किया था वही काम उन्होंने यहाँ सर में भी किया। उन्होंने वो जो क्या कहते हैं नमक की पुड़िया थी वो कस्टम ऑफिसर को दे दी, ठीक, कि जैसे हम ये हम वहां से लेकर आए हैं और हम लेकर जा रहे हैं, और सारी कहानी भी साथ में बता दी कि किसने मंगाई है, किसके लिए है, क्यों लेकर आए, सारी चीजें उन्होंने बता दी। तो वहां पर जो कस्टम ऑफिसर थे उनका नाम था सुनील दास गुप्ता। उन्होंने क्या बोला कि मेरा वतन ढाका है। अब वो भी विस्थापित थे, ढाका से आए थे भाई, उस समय बांग्लादेश अलग नहीं हुआ था, पाकि-, तो वो पाकिस्तान के हिस्से में था। तो उन्होंने बोला कि मेरा वतन क्या है, ढाका है। और उसने यह भी बताया कि जब भारत पाक विभाजन हुआ तभी से वह भारत आए हैं। साथ में सुनील दास गुप्ता ने बताया कि मैं पहले ढाका में रह रहा था और विभाजन के बाद ही मैं यहाँ पर आया हूं। इन्होंने भी सफिया को नमक अपने हाथ से सौंपा। अब क्या, उन्होंने नमक उठाया और खुद अपने हाथ से सफिया के हाथ में रखा कि ले जाइए, ले जाने के लिए उन्होंने भी परमिशन दे दी ले जाने के लिए। इसे देखकर सफिया सोचती रही कि किस, किसका वतन कहाँ है। इस कहानी के माध्यम से लेखिका ने बताया है कि राष्ट्र राज्यों की नई सीमा रेखाएं खींची जा चुकी हैं और मजहबी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर-उधर अपनी जगहें मुकर्रर कर चुके हैं। इसके बावजूद जमीन पर खींची गई रेखाएं इनके अंतर्मन तक नहीं पहुंच पाई हैं।
अब सुनील दास जी ने भी उन्हें नमक ले जाने की परमिशन दे दी, वो चुपचाप चली आई। लेकिन वापस आने के बाद में उन्होंने यही चीज़ सोची कि माना कि राजनीतिज्ञों द्वारा राष्ट्रों और राज्यों के बीच में रेखाएं खींच दी गई हों, मगर ये रेखाएं आज भी वासियों, चाहे पाकिस्तान वासी हों चाहे भारतवासी हों, इन लोगों के दिलों में वो रेखाएं नहीं खींच पाए हैं। कैसी भी रेखाएं हों, कुछ भी हो, मजहबी हो, आप मजहबी कह लीजिए, राजनीतिक कह लीजिए, भौगोलिक कह लीजिए, किसी भी तरह की रेखाएं आप कह लीजिए, मगर हुआ तो विस्थापन भी बहुत बड़ी तादाद में हुआ, लोगों के मन भी इससे बहुत ज़्यादा आहत भी हुए थे। तो इन सब चीज़ों के बावजूद भी एक दू अपनी ज़मीन को लेकर सभी के दिलों में प्यार बसा हुआ था, जो इस इस कहानी के माध्यम से रजिया जी ने हमारे सामने रखा। I hope आपको ये कहानी बहुत ही अच्छी लगी होगी कि माना कि दो देश ऐसे हैं जो वाकई ही बहुत अपोजिट, जब विस्थापित हुए तब से ही हमारे बीच में काफ़ी हद तक लड़ाई झगड़े चलते रहे, लेकिन लोगों के दिलों को अगर आज भी टटोला जाए तो काफ़ी हद तक लोगों के दिलों में एक दूसरे के लिए प्यार दिखाई दे जाता है। क्योंकि माना कि बहुत कुछ लोग बुरे होते हैं, लेकिन बहुत से लोग अच्छे भी होते हैं, जिसकी वजह से इंसानियत कायम रहती है। तो इस कहानी में जो मुद्दा उठाया गया वो था आपसी प्यार। चलिए ये कहानी हमने यहाँ पर ख़त्म कर ली, पाठ का सार हमने पढ़ लिया। अब इसी पाठ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम देखेंगे यहाँ पर। पहला प्रश्न है, लेखिका को भारतीयों के प्रति क्या दृष्टिकोण था? लेखिका का भारतीय जो लोग थे उनके प्रति क्या दृष्टिकोण था? लेखिका भारतीयों और पाकिस्तानियों को एक ही दृष्टि से देखती हैं, उनके मन में दोनों के प्रति भरपूर प्यार है। सिख बीबी और सफिया के द्वारा उसने इस तथ्य की पुष्टि की है। लेखिका भारतीयों के सहिष्णु, प्रेमी, त्यागी मानती हैं। उनके मत में भारतीय कर्मठ और ईमानदार होते हैं, किया हुआ वादा निभाते हैं। तो उन्होंने क्या बताया कि भारतीय हो चाहे पाकिस्तान हो, दोनों के लिए ही उनके मन में इज्जत थी। भारतीयों के लिए मेन क्या था, वो कर्मठ हैं, ईमानदार हैं और अपने किए हुए वादों को निभाते भी हैं। तो इन्हें आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं। तो जैसा उनके उनकी सोच थी, उन्होंने जो चीज़ सोच निकाल कर रखी है भारतीयों के लिए, उस सोच को भी आप अपने शब्दों में ढालकर यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या दो, क्या सफिया परोक्ष रूप से लेखिका हैं? मतलब क्या वाकई उन्होंने जो ये कहानी हमारे सामने प्रस्तुत करी है, क्या ये एक लेख लेख के माध्यम या कहानी के माध्यम से सही है या नहीं है? आपको ये निर्णय देना है। तो क्या दिया? बिल्कुल, यानी कि वो लेखिका हैं। कई बातों से सफिया लेखिका का ही प्रतिरूप दिखाई पड़ती है। उसने इस काल्पनिक पात्र के माध्यम से अपनी व्यक्तिगत भावनाओं और अवधारणाओं को प्रस्तुत किया है। वह वास्तव में मुस्लिम औरत की प्रतिनिधि बनकर न केवल पाकिस्तानी बल्कि भारतीय स्त्री की परिधि का चित्रण करती है। तो अब सफिया कौन है?
सफिया है हमारी जो नायिका, ये जो कहानी हमने पढ़ी इसकी नायिका है, मगर इसको लिखा किसने है? रजिया सज्जाद। देखिए हमने कहानी के शुरू में ही आपको एक चीज़ बोली थी कि जो हमारी लेखिका है वो पाकिस्तान जाती है, जबकि सफिया एक काल्पनिक करेक्टर है। हम्म, तो काल्पनिक करेक्टर है, उसको उसको खुद रजिया जी ने अपना मानकर लिखा है। तो इसीलिए हमने कहानी के स्टार्ट में आप लोगों से क्या बोला था कि लेखिका खुद जाती है, यानी कि उनके साथ ही कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से उन्होंने उस कहानी को लिखा। तभी ये क्वेश्चन यहाँ है, क्या सफिया परोक्ष रूप से लेखिका है? यहाँ पे रजिया के बारे में नहीं बोला, उन्होंने सफिया के बारे में बोला। तो सफिया तो हमारी नायिका है, तो उनका वहां पे उन्होंने क्या चीज बताई है कि लेखिका का प्रतिरूप दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि इस काल्पनिक का, का माध्यम से ही व्यक्तिगत भावनाओं और अवधारणाओं को प्रस्तुत किया। लेखिका ने इस काल्पनिक करेक्टर को खड़ा किया है और उसी के माध्यम से अपनी भावनाओं को निकालकर उन्होंने बाहर रखा है। वास्तव में मुस्लिम औरत की प्रतिनिधि बनकर न केवल पाकिस्तानी बल्कि भारतीय स्त्री की परिधि का भी चित्रण किया है। तो उन्होंने एक मुस्लिम लेडी है भाई रजिया सज्जाद अली एक मुस्लिम लेडी है, लेकिन उन्होंने इस करेक्टर सफिया को रचकर क्या किया है, पाकिस्तानी स्त्री और भारतीय स्त्री दोनों की ही परिधि के बहुत ही सुंदर ढंग से यहाँ पर प्रस्तुत किया है। अब आते हैं प्रश्न संख्या तीन, क्या विभाजन से दिलों में दरार पड़ जाती है? तो ये जो विभाजन होता है क्या इससे दिलों में दरार आती है कि नहीं आती है, ये आपको लिखना है। बिल्कुल नहीं, विभाजन तो राजनीतिज्ञों तथा भौगोलिक परिस्थितियों की देन है। विभाजन दो देशों दो सरहदों के बीच होता है, लेकिन लोगों के दिलों में कभी दरार नहीं पड़ती। उनकी संवेदनाएं भावनाएं वही रहती हैं, वे कभी भी एक दूसरे से जुदा नहीं होते। शरीर रूप से शरीर रूप से बेशक जुदा हो जाएं, लेकिन मन से कभी भी नहीं होते। अब इसको आप ऐसा समझिए, आप भारत पाकिस्तान की परिधि से अगर आप अलग आएंगे तो इसको इस तरीके से समझिए कि विस्थापन हुआ ना, उन्होंने विभाजन या विस्थापन जो भी है विभाजन हुआ, तो क्या होता है, आप लोगों ने बहुत से लोग ऐसे होंगे जो ट्रांसफ़र के, जिनके पापा के जॉब जो है वो ट्रांसफ़र में होगा, ठीक है, स्थानांतरण होता रहता है। आप कुछ लोगों कहीं जाते हैं, रहते हैं, कुछ साल के लिए रहे, आस पड़ोस से ऑफिस वालों से काफ़ी अच्छा रिश्ता बन जाता है, फिर आपका स्थानांतरण हो जाता है, यानी कि ट्रांसफ़र हो जाता है। फिर क्या होता है, आप पुराने लोगों से तब भी टच में बने रहते हैं, माना ही दूरियां आ गई हूँ, कुछ भी हो गया हो, लेकिन क्या है आप उनसे टच में बने ना। तो वही चीज भारत पाक विभाजन के समय भी हुआ। विभाजन हुआ, क्या हुआ, जमीनों पर लकीरें खींची, राजनीतिक के तौर पे ये दो देश बन गए, सब कुछ हुआ, लेकिन जो आपसी मन के अंदर के जो भाव होते हैं उनको तो आप नहीं जुदा कर सकते ना, वो अभी भी एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, चाहे विभाजन होता चाहे ना होता, लेकिन वो उनके दिल अभी भी आपस में जुड़े हुए हैं।
प्रश्न संख्या चार है, सफिया को अटारी में समझ ही नहीं आया कि कहाँ लाहौर खत्म हुआ और, और किस जगह अमृतसर शुरू हो गया, ऐसा क्यों? अब अटारी एक जगह है जहां से भारत पाकिस्तान की सीमाएं, मतलब आप बोलेंगे कि दोनों आपस में जुड़ी होती हैं और यहीं से एक दूसरों का विभाजन होता है। अब अटारी पे आए ट्रेन, पाकिस्तान से वो लौट रही थी, कहाँ आई, भारत आ रही थी। तो जैसे ही अटारी पाकिस्तान की सीमा खत्म हुई और भारत की सीमा शुरू हुई, उन्हें वहां पर कहीं समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ पर ये दो देश अलग-अलग हो रहे थे। इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि ये जो सीमाएं थी आपस में बहुत ही पहले तो भाई एक ही थी, तो आप सब लोगों के पहनावा, बोलचाल, रहन सहन, गांव, छत, छत छप्पर जो भी है, सब कुछ एक ही जैसा तो लग रहा था, उनमें कुछ भी फर्क नहीं था। तो किस बेसिस पे उनको बोलते कि ये दो अलग देश हैं, क्योंकि वो दोनों ही एक जैसे ही लग रहे थे। तो कारण क्या दिया है, सफिया को लाहौर और अमृतसर में कोई अंतर महसूस नहीं हुआ क्योंकि दोनों नगरों की जमीन, बोली, पहनावा आदि एक जैसा था। दोनों तरफ के लोग एक ही भाषा में बात कर रहे थे, उनके मिलने का तरीका एक था, इसलिए सफिया को समझ नहीं आया कि कहाँ लाहौर खत्म हुआ और कहाँ अमृतसर शुरू हुआ। क्यों? क्योंकि उस एरिया के लोग एक ही जैसे तो रहेंगे, मा-, माना कि आप अलग-अलग बांट दो, लेकिन रहेंगे तो एक ही जैसे, चाहे पहले जैसे रहते चले आ रहे हैं वैसे ही रहेंगे, इसीलिए उनमें कोई फर्क दिखाई नहीं दे रहा था। तो पहला जो हमारे सामने आ रहा है वो है श्रम विभाजन और जाति प्रथा। तो सबसे पहले हम समझ लें कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा ये है क्या चीज। श्रम विभाजन यानी कि लोगों में उनके हिसाब से काम का बंटवारा करना। जैसे हम लोग हैं, आप अगर इस तरीके से समझें कि आपकी क्लास में अगर कोई बच्चा है जो मैथ्स काफ़ी अच्छा करता है, एक साइंस काफ़ी अच्छा समझता या समझाता है, एक इंग्लिश में बहुत अच्छा है, एक मैथ्स में बहुत अच्छा है, कोई फिजिक्स बहुत अच्छी बताता है, तो ये क्या है ना, हर बच्चे की समझने की कैपेसिटी या दूसरे को समझाने की जो चीज़ होती है वो अलग-अलग होती है। सब, हर एक बच्चा अपने आप में यूनिक होता है। तो उसी तरीके से ये आप क्लास की जो टीचर होती हैं वो उसको उसी हिसाब से प्रोजेक्ट्स दे देती हैं कि आपको ये प्रोजेक्ट, आपको फिजिक्स का रिलेटेड प्रोजेक्ट आपको रेडी करना है, या बायो से रिलेटेड आपको करना है, हिंदी से रिलेटेड आपको करना है, इंग्लिश से रिलेटेड आपको करना है। तो ये क्या, जो जिस फील्ड में ज़्यादा अच्छा है उस फील्ड से हिसाब से दे दिया जाता है। यही चीज़ एक्चुअल लाइफ में भी होता है। आप जब पढ़ के बाहर कॉलेज करके जब आप निकलोगे, जो भी स्ट्रीम आपने ले रखी है उसके हिसाब से आप आज आगे करेंगे, कॉलेज करेंगे, उसके बाद से आप अपना जो है खुद अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जॉब चूज़ करेंगे। मान लीजिए किसी को साइंस में बहुत इंटरेस्ट है तो वो कुछ साइंस से रिलेटेड किसी फील्ड में चला जाएगा, किसी को मैथ्स में, किसी को अकाउंट्स में है, तो वो हर बंदा अपने हिसाब से उसका जो भी कैलिबर है उस हिसाब से वो अपनी फील्ड चुनेगा। तो ये होता है श्रम विभाजन। दूसरा होता है श्रम विभाजन और जाति प्रथा। जाति प्रथा यानी कि जात का डिवीजन होता है, यानी कि आप इस कस्टम के हैं, आप इस जात के हैं, आपको ये चीज बता दी जाती है। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो पहले समय में होता था, जाति के हिसाब से श्रम बांटा जाता था, यानी कि अगर कोई कुम्हार है तो उसकी सारी पीढ़ियां कुम्हार का ही कार्य करेंगी, वो कोई दूसरा कार्य नहीं कर सकती। अगर कोई बढ़ई है, बढ़ई का काम, कारपेंटर का काम करता है, तो उसकी जितनी पुश्तें आगे तक आती जाएंगी वो सिर्फ बढ़ई का काम करेंगी। अब मान लीजिए बढ़ई जो है उसके यहाँ कोई बच्चा ऐसा पैदा हुआ जो पढ़ने लिखने में बहुत अच्छा है, तब भी उसको इस चीज़ की आज़ादी नहीं थी कि वो कोई दूसरा कार्य कर सके। उसको क्या था, वो चाहे तो वो जितना प्रतिभाशाली हो उससे कोई मतलब नहीं है, मगर तुम्हारी जात है कि तुम एक बढ़ई हो तो तुम बढ़ई का कार्य ही करोगे। ये होता था। श्रम विभाजन किसके आधार पर डिवाइड होता था? जाति प्रथा के हिसाब से डिवाइड होता था। तो ये इस लेख में हमको अंबेडकर जी ने समझाने की कोशिश करी। चलिए इसके को समझते हैं। हमने आपको बता दिया श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या चीजें हैं और क्या होता था। प्रस्तुत पाठ बाबा भीमराव अंबेडकर के सुप्रसिद्ध भाषण एनी हिलसन द्वारा कास्ट का हिंदी रूपांतर है। तो मतलब ये जो है ये इंग्लिश में था जिसको हिंदी रूपांतरित किया गया है। जो लेखक ने जाति पाति तोडक मंडल लाहौर में सन 1936 ईस्वी के वार्षिक सम्मेलन, सम्मेलन अध्यक्षीय भाषण के रूप में लिखा था। तो अब ये भाषण कहाँ पे दिया था उन्होंने? जाति पाति तोड़क मंडल लाहौर में भाषण दिया था। आ, कौन सा भाषण था वो सुप्रसिद्ध? एनी हिल्सन ऑफ कास्ट का जो है वो भाषण दिया था, जिसे हिंदी रूपांतरित करके हमारे सामने रखा गया है। और कब दिया था, कहाँ दिया था? लाहौर में। कब दिया था? 1936 ईस्वी में। अब क्या है, लेकिन इसकी क्रांतिकारी दृष्टि के कारण उस सम्मेलन को ही स्थगित कर दिया गया था। अब ये भाषण लिखा गया था, दिया गया था, मगर इस ये इतना क्रांतिकारिक रूप से था कि मतलब ये बहुत ही भड़काऊ रूप ले लेता, इसलिए ये सम्मेलन पूर्ण पूर्ण रूप से पूरा नहीं हो पाया और इसे जल्दी स्थगित कर दिया गया था। इस पाठ में लेखक ने जाति प्रथा को श्रम विभाजन का एक तरीका मानने की अवधारणा को निरस्त करते हुए केवल भावनात्मक नहीं बल्कि आर्थिक उत्थान, सामाजिक व राजनीतिक संगठन और जीवन यापन के समस्त भौतिक पहलुओं के ठोस परिप्रेक्ष्य के में जातिवाद के समूल उच्छेदन की अनिवार्यता ठहराई है। अब ये क्या है हम आपको समझाते हैं, घबराइए नहीं, बहुत लंबा सेंटेंस था लेकिन इसका मतलब भी हम आपको समझाएंगे। क्या दिया है इन्होंने?
जाति प्रथा को श्रम विभाजन का एक तरीका मानना, हमने अभी आपको बताया कि जाति प्रथा के हिसाब से ही श्रम विभाजन किया जाता था, तो ये हमने आपको क्लियर कर दिया। तब तरीका मानने की अवधारणा को निरस्त करते हुए, मतलब हम इस अवधारणा को नहीं मानते, ये गलत है, जाति के हिसाब से श्रम का विभाजन करना ये गलत है, ये अंबेडकर जी ने इस भाषण में कहा था, निरस्त कर दिया। अब उसके आगे आया, करते हुए केवल भावनात्मक नहीं बल्कि आर्थिक उत्थान, मतलब ये भावनात्मक, मतलब आप अगर जाति के हिसाब से श्रम विभाजन कर रहे हो तो लोगों की भावनाओं को तो ठेस पहुंच ही रहा है। दूसरा, उनका आर्थिक उत्थान नहीं हो रहा है, मतलब वो ज्यादा कमा नहीं पा रहे हैं, भाई बढ़ईगिरी में कितना कमा लेंगे, कुम्हारगिरी में कितना कमा लेंगे, वो दूसरा कोई और काम धंधा ही नहीं कर सकते, किसी और फील्ड में नहीं जा सकते, तो उनका पैसा भी ज़्यादा नहीं हो रहा। सामाजिक और राजनीतिक संगठन भी हो रहा है। समाज में क्या हो रहा है, उनका उनका हमेशा क्या है, स्तर घटता चला जा रहा है, उनका जो स्तर होता है वो और बद से बदतर बद से बदतर होता चला जा रहा है। और जीवन यापन के समस्त भौतिक पहलुओं के ठोस परिप्रेक्ष्य में जातिवाद के समूल उच्छेदन की अनिवार्यता ठहराई है। तो उन्होंने क्या बोला, जीवन यापन के लिए जो हमें मूलभूत चीजें चाहिए होती हैं वो भी इस तरीके की अगर हम प्रथा को मानते हैं तो हम उसको भी पूरा नहीं कर पाते हैं, इसलिए इस कानून, इस तरीके को निरस्त कर देना चाहिए। साथ ही लेखक ने एक आदर्श समाज की कल्पना भी की है। इसके साथ ही एक और लेखक इन्होंने बताया ना कि उनके हिसाब से एक आदर्श समाज कैसा होना चाहिए, ये भी एक कल्पना जो है बाबा भीमराव अंबेडकर ने प्रस्तुत करी थी। यह विडंबना है कि हमारे समाज में आज भी जातिवाद के पोषकों की कोई कमी नहीं है। अगर आप देखेंगे पहले समय में तो जातिवाद बहुत था, लेकिन आज भी कोई कम नहीं हुआ है। अब मतलब है, आप इंटीरियर इलाके में जाएंगे, कहीं पे भी जाएंगे, किसी ना आपको अगर सामने नहीं दिखेगा तो आप अगर इनडायरेक्टली देखेंगे तो ये चीज आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। तो वही चीज उन्होंने दिखाया कि समाज में आज भी जातिवाद बहुत ही ज्यादा अपने पैर पसार चुका है। आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। यानी कि हमारा जो आज का आधुनिक समाज है ये क्या चाहता है, वो अच्छी, अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्शन चाहता है। अब प्रोडक्शन कब अच्छा होगा, जब आप वर्कर्स को ऐसे, ऐसे वर्कर्स को लेंगे जिनके अंदर ये कैलिबर है कि वो ये काम कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि एक मजदूर को आप कंप्यूटर के सामने बैठा कर तो काम नहीं करा सकते, वो अनपढ़ है, वो नहीं जानता है, तो हम कंप्यूटर के सामने बैठा के उससे काम नहीं करा सकते, ठीक है ना। तो उसके लिए हमें कौन चाहिए, जो कंप्यूटर की नॉलेज रखता हो, जिसे आता हो कंप्यूटर की नॉलेज। तो अब भले ही वो किसी भी जाति का हो, लेकिन हमें कंप्यूटर का काम करना है तो हमें कंप्यूटर वाला ही व्यक्ति चाहिए होगा। हम उसके लिए ये नहीं ले सकते हैं कि हाँ भैया तुम बड़ी अच्छी उच्च जाति के हो, कंप्यूटर जानो ना जानो, लेकिन कंप्यूटर तुम्हारे भरोसे तुम्हें काम करना है, तो ये काम हम नहीं कर सकते हैं। तो वही उन्होंने बताया कि आधुनिक समाज में अगर हम उन्नति चाहते हैं तो हमें उसी तरीके के लोगों को भर्ती करना पड़ता है, चाहे वो जिस भी जाति के हो।
जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है। तो जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का दूसरा ही रूप उन्होंने बताया। पहले क्या होता थी, जातियां डिवाइड कैसे हुई, पहले किसने डिवाइड करी, किस बेसिस पे ये डिवाइड हुई। अब मान लीजिए एक परिवार में, जैसे हमने भी बताया कि अगर कोई व्यक्ति कुम्हार का काम अच्छा करता था तो उसका क्या हुआ, उसके आगे आने वाली सारी पुश्तों को बोल दिया गया कि तुम्हें कुम्हार का काम ही करना है, आप और कोई काम नहीं कर सकते। तो ये जाति एक जाति बनती गई कि कुम्हारों की जाति बन गई, बढ़इयों की जाति बन गई, मोची की जाति बन गई। तो ये सब अलग-अलग जातियां बनती चली गई, जो जिस तरीके से काम करता था। अब उसके आगे आने वाली पुश्तें अगर और ज्यादा अच्छा कार्य कर सकती हैं तब भी उनको बाउंड हो गया कि आप अपना काम छोड़कर नहीं जा सकते हैं, आप किसी दूसरी फील्ड में काम नहीं कर सकते हैं, आप पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी जाति में इस पढ़ाई का कोई मतलब ही नहीं है। भाई आप जूते पहनाने का काम, इसके लिए पढ़ाई की क्या जरूरत है। या पढ़ाई तक से भी रोक लगा दी गई थी। लेकिन यह भी बताया गया कि किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन नहीं करता है। तो मतलब क्या है, साथ में क्या होता है, जहां पर आप चाहते हैं उन्नति चाहते हैं, आप प्रोडक्शन अच्छा चाहते हैं, तो आपको कैलिबर्स भी लेने पड़ते हैं। तो अगर आप सभ्य समाज में देखेंगे तो आज ये चीज देखने को मिलती है कि हम ऐसे लोगों को ले रहे हैं जो काम अच्छा कर सकते हैं, उसके लिए हम जो है जाति को नहीं देखते हैं। उन्होंने भारत की जाति प्रथा के प्रति चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि जहां जाति प्रथा श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन नहीं करती, बल्कि उन्हें एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच में भी बांट देती है। तो अस्वाभाविक विभाजन मतलब स्वभाव से नहीं रहता, बिना बिना मन के उनको बांट दिया जाता है कि आपको इस फील्ड में काम करना है, आप जाइए। अगर आपने ये चीजें नहीं करी, ऊंच नीच देखते हैं, भेदभाव देखते हैं, तो ये चीज भारत में बहुत हद तक फैली हुई थी। हम अंबेडकर जी के समय की बात बता रहे थे, जब ये बात हुई थी आज़ादी से पहले 1936 में ये भाषण लिखा गया, तब की बात ये करी जा रही है। जाति प्रथा पेशे का पूर्व निर्धारण कर देती है। हमने बताया ना, जाति प्रथा पेशे का पूर्व निर्धारण कर देती है। अब ये पूर्व निर्धारण क्या है, बच्चा जब अपनी मां की कोख में होता है तभी उसका निर्धारण हो जाता है कि ये पैदा होने के बाद बड़ा होकर क्या बनेगा। ये होता है उसके जन्म से पूर्व जाति के हिसाब से उसका श्रम का निर्धारण कर देना। इसके साथ ही मनुष्य को उसमें आजीवन बांधे रखती है। अब निर्धारण तो आप कर ही देते हैं, लेकिन साथ ही साथ उसे सारी उम्र उसी में बंध कर रहना पड़ता है। आधुनिक युग में युग में विकास के कारण भी व्यक्ति अपना पेशा नहीं बदल सकता। मतलब पहले तो होता था, लेकिन आधुनिक युग में भी अभी आप ये देखेंगे कि जाति इतनी बुरी तरीके से हावी हो चुकी है, लोगों के अंदर ऐसा डर खौफ बैठ चुका है कि वो लोग अभी भी चाहकर अपनी अपने पेशे को बदल नहीं पाते हैं।
हिंदू धर्म में तो जाति प्रथा किसी को भी उसके पैतृक पेशे के अलावा अन्य पेशा चुनने की अनुमति नहीं देता। हमने भी बताया ना, पैतृक पेशा यानी कि जो दादा परदादा करते चले आ रहे हैं वो किसी और पेशे को चुनने की अनुमति देते ही नहीं है कि आप इसके अलावा कोई और कार्य करिए, चाहे मनुष्य किसी भी कार्य में कितना भी दक्ष क्यों ना हो। अगर आप भले ही बहुत अच्छे हो तो भी वो नहीं इसकी अनुमति देती है कि आप अपना पेशे को बदलिए। इसका सबसे बड़ा परिणाम यह है कि भारत में निरंतर बेरोजगारी बढ़ रही है। गरीबी और शोषण के कारण अरुचिपूर्ण कार्य करने की विवशता निरंतर गंभीर समस्या है। अब क्या होता है, जब हमारी रुचि नहीं है जिस काम करने में, तो क्या होगा? काम अच्छा बनकर आएगा? कभी नहीं आ सकता। अगर जिस काम में हमारी रुचि है हम वो काम करेंगे तो ये यकीन मानिए कि जो क्वालिटी ऑफ वर्क होगा वो बहुत ही अच्छी, प्रोडक्टिविटी जो रहेगी वो बहुत ही अच्छी रहेगी। लेकिन जब हमारा मन नहीं होगा तो वो चीज़ अच्छी हो ही नहीं सकती, चाहे हम जितनी कोशिश कर ले जाएं। समाज में जाति प्रथा आर्थिक असहायता को भी पैदा करती है। तो अब क्या जाति समाज में आर्थिक असहायता, अब समाज है, समाज का उत्थान कैसे होगा? जब लोग अच्छे से रहेंगे, अच्छा कार्य करेंगे, उन्नति करेंगे तो पैसा आएगा। अब पैसे से क्या होती है? आर्थिक उन्नति होती है। अब जब काम ही अच्छा नहीं होगा, मन नहीं लग रहा, काम अच्छा नहीं हो रहा, तो आर्थिक उन्नति का तो कहीं सवाल ही नहीं उठता, तो वो भी नहीं हो पाता है। यह मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि और आत्मशक्ति को दबाकर उन्हें अस्वाभाविक नियमों में जकड़ लेती है तथा मनुष्य को निष्क्रिय बना डालती है। तो जाति प्रथा के हिसाब से श्रम विभाजन क्या करता है? मनुष्य के अंदर की भावनाओं को मार देती है। वो बेमन से कार्य करते हैं, उनके अंदर किसी तरह की भी कोई सक्रियता नहीं रह जाती, वो निष्क्रिय रूप से कार्य करते हैं, एक बोझ की तरह काम को टालने की कोशिश करते हैं। और इस कंडीशन में समाज, देश, राष्ट्र कभी भी उन्नति नहीं कर पाएगा, जैसा कि अंबेडकर जी ने अपने भाषण में ये बोला। अब इसी तरीके से दूसरा एक और है, मेरे क्या कहा, मेरा आदर्श समाज, जो उन्होंने सोचा था कि मेरी कल्पना का आदर्श समाज कैसा होना चाहिए, वो भी उन्होंने हमको बताया है। तो ये दूसरे लेखे पे हम देखेंगे। लेखक ने एक आदर्श समाज की कल्पना की है जहां की व्यवस्था स्वतंत्रता, समता और भाईचारे पर आधारित है। अंबेडकर जी ने, आप सभी जानते हैं कि हमारा जो संविधान है उसको बनाने में अंबेडकर जी का बहुत बड़ा योगदान है। तो इसको बनाने से पहले की बात है ये, भाई हम जब इन्होंने संविधान बनाया तब देश को आज़ाद होने के बाद उन्होंने बनाया, लेकिन जब ये लिखा गया, ये जो लेख लिखा जा रहा है हमारे सामने, ये 1936 की बात है, यानी कि आज़ादी से पहले की बात है। तो उस समय उनकी कल्पना का आदर्श समाज कैसा था, वो क्या चाहते थे कि जब हमारा देश होगा, अंग्रेज चले जाएंगे, तो उस समय हमारी कल्पना का भारत कैसा होना चाहिए। तो उन्होंने कैसी कल्पना करी थी?
कि हमारी व्यवस्था में स्वतंत्रता, समता और भाईचारा होगा, यानी कि हमें आज़ादी होगी, बराबरी होगी। समता मतलब सब में बराबरी होगी, कोई भी जात पात, भेदभाव, ऊंच नीच किसी भी तरह कुछ नहीं होगा और सभी लोग भाईचारे से रहेंगे। सभी मनुष्य, कोई भी जाति हो, हम एक दूसरे को भाई मानकर रहेंगे। इस समाज में इतनी गतिशीलता होगी जिससे कोई भी वांछित परिवर्तन समाज में एक छोर से दूसरे छोर तक संचारित हो सके। तो अब मतलब इतनी गतिशीलता, जाहिर सी बात है कि अगर सभी मेल जोल से रहेंगे, सभी बराबरी होगी, तो कोई भी काम अगर इस छोर से शुरू होता है तो दूसरे छोर तक बड़ी आसानी से पहुंचेगा। मान लीजिए एक जगह कोई प्रगति का कार्य शुरू किया गया, लोगों के उत्थान का या कोई भी उन्नति का काम, कोई भी अच्छा प्रोग्रेसिव वर्क शुरू किया जाएगा, तो वो समाज इतना गतिशील होगा क्योंकि सब में बहुत अच्छा भाईचारा होगा, तो वो उन्नति यहां से लेकर वहां तक पहुंचने में समय नहीं लगेगा। साथ ही समाज में सभी हितों में सबका हिस्सा होगा, जितना भी उस समाज में कैसा होगा, जो किसी को कोई परसेंट नहीं मिलेगा, जितना भी उन्नति हो रही है सब लोग उसमें भागीदारी रखेंगे। साथ ही लोगों को अपने हितों के प्रति सजग रहना होगा, मतलब हमारा क्या हित है, हमारा एक तो पहले हमारे अधिकार क्या हैं, हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं, हम इन सब चीजों से सजग रहेंगे, हमें जानना है। आजकल के लोग क्या हैं, हमारे अधिकार क्या हैं हमें बहुत अच्छे से पता होता है, लेकिन हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं ये हम भूल जाते हैं। जिम्मेदारियां निभाइए, अधिकार आपको अपने आप मिलेंगे। तो ये चीज अंबेडकर जी कहते थे। सामाजिक जीवन में अबाध संपर्क बना रहेगा, मतलब जो सामाजिक जीवन होगा उसमें जो एक दूसरे के प्रति संपर्क होगा वो बहुत ही होगा, मतलब हमें कोई चीज रोकेगी नहीं दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि वो कम्युनिकेशन में देखते थे कि उस समय जाति प्रथा, ऊंच नीच, भेदभाव बहुत होता था, तो ये कम्युनिकेशन का बहुत बड़ा गैप था। अगर आदर्श समाज उनका होगा तो उसमें जब भाईचारा है, हर प्रकार की समानता है, तो उसमें कम्युनिकेशन गैप भी नहीं रहेगा। लेखक ने इसी का दूसरा नाम लोकतंत्र बताया। अब इतनी सारी चीजें करने के बाद लोकतंत्र, अब हमारे देश में जिस लोकतंत्र की उन्होंने कल्पना की थी वो लोकतंत्र स्थापित तो कर दिया, लेकिन संपूर्ण रूप में वो लोकतंत्र हमारे देश में नहीं आ पाया। सबसे बड़ा लोकतंत्र है विश्व का, हम सभी जानते हैं भारत सबसे बड़ा लोकतंत्र है। तो वो चीज स्थापित अंबेडकर जी की कल्पना से ही निकलकर हमारे संविधान में आई थी। लेखक ने समाज में समता पर बल दिया है। समता मतलब सभी बराबर होंगे। हालांकि राजनीति राजनेता का समाज के प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकताओं और क्षमता के आधार पर वांछित अलग-अलग व्यवहार संभव नहीं हो सकता है, लेकिन मानवता के दृष्टिकोण से समाज को वो वर्गों में नहीं बांटा जा सकता है। तो उन्होंने बोला कि अगर हम राजनेता के आधार पर देखें तो हमारे लिए वो समता बराबर नहीं हो पाएगी, क्योंकि राजनेता जो हैं अपने हितों से कार्य करने लगते हैं और वो समाज को चाहे अनचाहे अलग-अलग वर्गों में बांट देते हैं। लेकिन कोशिश करनी है कि समाज अलग-अलग वर्गों में बंटने ना पाए।
समता काल्पनिक जगत की वस्तु के साथ व्यवहारिक और आवश्यक भी है। समता ही किसी राजनेता के व्यवहार की एकमात्र कसौटी है। तो यहाँ पर उन्होंने बोला किसी भी समाज की उन्नति या उत्थान के लिए समता का होना बहुत जरूरी, समता मतलब बराबरी का होना बहुत जरूरी है। अगर समता नहीं होती है तो किसी भी समाज की उन्नति इतनी आसान नहीं हो सकती है, इवन हो ही नहीं सकती है। तो उन्होंने यही चीज बताई, किसी भी राजनेता के, के पूरी तरीके से अगर कसौटी देखी जाए कि एक राजनेता अच्छा है या बुरा है, तो वो किस तरीके से हम परखेंगे कि वो पूरे समाज में समानता रखता है, किसी एक वर्ग को लाभान्वित नहीं करेगा, वो ऐसे कार्य करेगा जिससे पूरा समाज लाभान्वित हो। अगर वो किसी एक वर्ग को लाभान्वित कर रहा है तो वो अच्छा राजनेता नहीं है। ये चीज जो है हमारे सामने अंबेडकर जी ने रखी थी उनकी कल्पना के आदर्श समाज में। तो ये दोनों ही लेख जो भाषण थे वो हमने आपके सामने समझाए कि वो अपने भाषण में क्या कहना और समझाना चाहते थे। अब इसी पाठ पे आधारित हम कुछ प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, अंबेडकर की कल्पना का समाज कैसा होगा? उन्होंने जैसी कल्पना करी है उनका समाज होगा कैसा? अंबेडकर का आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता व भाईचारे पर आधारित होगा। सभी को विकास के समान अवसर मिलेंगे तथा जातिगत भेदभाव का नामो निशान नहीं होगा। समाज में कार्य करने वालों को सम्मान मिलेगा। तो अब जो आदर्श समाज होगा कैसा होगा? सभी में बराबरी होगी, सभी को सम्मान, समान अधिकार होंगे, उनको स्वतंत्रता होगी, उन्हें इस चीज की आज़ादी होगी कि वो अपने विचार पूरी तरीके से प्रकट कर सकें, हम्म, और सभी को समान सम्मान मिलेगा। समाज में जितना है समान सम्मान जो वो उनको मिलेगा कि अगर किसी एक व्यक्ति को सम्मान, अगर एक उच्च पद वाले को जैसा सम्मान मिल रहा है वैसे एक मिडिल क्लास व्यक्ति को भी सम्मान मिलेगा। ऐसा एक आदर्श समाज की कल्पना अंबेडकर जी ने करी थी। प्रश्न संख्या दो है, मनुष्य की क्षमता किन बातों पर निर्भर होती है? मनुष्य की क्षमता मतलब हमारा जो कैलिबर है वो किस बातों पर निर्भर रहता है? मनुष्य की क्षमता निम्नलिखित बातों पर निर्भर होती है। जाति प्रथा का श्रम विभाजन अस्वाभाविक है, यानी कि जो अंबेडकर जी ने बताया कि जाति प्रथा के हिसाब से अगर श्रम विभाजन किया जाता है तो यह अस्वाभाविक है, यानी कि जाति प्रथा के हिसाब से हमारा श्रम विभाजन नहीं होना चाहिए। तो क्षमता कब हमारी किस पे निर्भर रहेगी? जब जातिगत विभाजन नहीं होगा। शारीरिक वंश परंपरा के आधार पर, यानी कि क्षमता, आ, क्या कहते हैं, मनुष्य की क्षमता क्या है? शारीरिक जो वंश परंपरा होती, शरीर की जो वंश परंपरा होती है उसके आधार पर, कि जैसे मान लीजिए कि कोई अगर बलिष्ठ व्यक्ति है तो वो ज़्यादा अच्छे कार्य कर सकता है, अगर वो कमज़ोर होगा तो वो कार्य नहीं कर पाएगा। तो ये शारीरिक जो क्षमता होती है उसके हिसाब से डिपेंड करता है। सामाजिक उत्तराधिकार अर्थात सामाजिक परंपरा के रूप में माता पिता की प्रतिष्ठा, शिक्षा, ज्ञानार्जन आदि उपलब्धियों के लाभ पर।
अब हम जब समाज में आए तो माता पिता ने हमको कितनी अच्छी शिक्षा दी, हमने कितने अच्छे से उसका पालन किया, सब चीजें करी, समाज में हमें कैसा माहौल मिला, इन सब चीजों पर भी हमारी कार्यक्षमता निर्भर होती है। मनुष्यों के अपने प्रयत्न पर, हम कितना प्रयत्न कर रहे हैं, हमको सारी सुविधाएं मिल रही हैं, मगर हम कितना प्रयत्न कर रहे हैं उसमें सफलता पाने के लिए, इस पर भी हमारी क्षमता निर्भर करती है। अब है प्रश्न संख्या तीन, लेखक ने जाति प्रथा की किन किन बुराइयों का वर्णन किया है? जाति प्रथा की किन किन बुराइयों का वर्णन किया है? लेखक ने जाति प्रथा की निम्नलिखित बुराइयों का वर्णन किया है। पहला, यह श्रमिक, श्रमिक विभाजन भी करती है। जाति प्रथा क्या करती है? वो जाति के हिसाब से श्रमिकों का विभाजन करती है, ये एक बुराई है। यह श्रमिकों में ऊंच नीच का स्तर तय कर देती है। लोगों में अगर वो स्तर हो भी नहीं कि हम ऊंची जाति के हैं वो नीची है, तो अगर ये स्तर तय कर दिया जाए तो उनमें अपने आप ही भेदभाव आ जाता है। यह जन्म के आधार पर पेशा तय करती है। तो क्या होता है, जाति प्रथा क्या कर देती है, ये जन्म के आधार पर पेशा तय कर देती है। मतलब बच्चा माँ के गर्भ में है तभी उसका पेशा निर्धारित कर दिया जाता है कि वो जन्म लेने के बाद बड़ा होकर क्या कार्य करेगा। यह मनुष्य को सदैव एक व्यवसाय में बांध देती है, यानी कि वो जिस जो पैतृक उसका व्यवसाय है वो उसी में बंधा रहेगा, वो चाहकर भी अपने व्यवसाय को बदल नहीं सकता है, भले ही वह पेशा अनुपयुक्त व अपर्याप्त हो। यानी कि जो पेशा है वो अनुपयुक्त है, जो व्यक्ति जिस जो पैदा हुआ है वो कार्य करने जा रहा है उसको वो कार्य नहीं आता, वो कुछ और अच्छा कर सकता है, तो वो उसके लिए उपयुक्त नहीं है वो पेशा। और उसको वो सारी मतलब जो कार्य कर रहा है, मान लीजिए एक बढ़ई है या कुम्हार है, जो कुछ भी है, अब उसको वो बढ़ईगिरी का कार्य नहीं आता, जो बच्चा है वो नहीं ठीक से कर पा रहा है, अब वो क्या है, वो पढ़ लिख पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा है, वो कहीं और अच्छे पद पर जा सकता है, तो एक तो वो उसके लिए पेशा वो बढ़ईगिरी काम नहीं कर पा रहा है, इसलिए वो अनुपयुक्त है। अब वो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है तो वो अपने जीवन अपने जो जीवन यापन है वो ठीक से नहीं कर पा रहा, उसको पैसे ही अच्छे नहीं मिल पा रहे हैं, तो वो जीवन यापन भी अच्छे से नहीं कर पाता है, तो इसलिए वो अपर्याप्त पेशा भी है। यह संकट के समय पेशा बदलने की अनुमति नहीं देती, चाहे व्यक्ति भूखा ही मर जाए। अब क्या होता है, कभी-कभी विस्थापन की कंडीशन आ जाती है, कभी-कभी एक, एक जगह से सारी चीजें उखड़ जाती हैं। अब कोई सामान अगर नहीं बिक रहा है, कुछ नहीं, अब जब मान लीजिए कुम्हार का है, आजकल सब डिस्पोजल यूज करते हैं, स्टील के बर्तन यूज करते हैं, कुम्हार जो मिट्टी के बर्तन होते हैं वो ज्यादा यूज नहीं होते, तो कुम्हार की कंडीशन क्या हो जाती है, अब उसको ज्यादा पैसा नहीं मिल रहा है, अब वो भूखा मरने की नौबत आ गई, लेकिन वो बंधा है कि वो अपने पेशे को बदल नहीं सकता है। अब वो भूखा मर जाए लेकिन जाति प्रथा के हिसाब से वो अपना पेशे को चेंज नहीं कर सकता, तो ये भी एक जो है उसमें बुराई होती है। जाति प्रथा के कारण थोपे गए व्यवसाय में व्यक्ति रुचि नहीं लेता। अब व्यक्ति के अगर ऊपर आप व्यवसाय को थोप देंगे तो वो अरुचिपूर्ण कार्य करेगा, तो जाहिर सी बात है जो प्रोडक्टिविटी होगी वो अच्छी नहीं होगी।
प्रश्न संख्या चार है, लेखक की दृष्टि में लोकतंत्र क्या है? लेखक ने जो लोकतंत्र हमारे सामने रखा है वो क्या है उनकी नजर में? लेखक की दृष्टि में लोकतंत्र केवल शासन की एक पद्धति नहीं, वस्तुतः यह सामूहिक जीवनचर्या की एक रीति और समाज में के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान का नाम है। इसमें यह आवश्यक है कि अपने साथियों के प्रति श्रद्धा व सम्मान का भाव रखें। तो इन्होंने क्या बताया, लेखक की दृष्टि में लोकतंत्र क्या है? लोकतंत्र शासन की पद्धति नहीं है। लोकतंत्र मतलब आप जो हमारे ऊपर शासन है वो लोकतंत्र है, वो नहीं। यहाँ पे लोकतंत्र मनुष्य के अंदर पैदा होने वाली भावना को उन्होंने रखा है। क्या भावना है? हम सामूहिक रूप से दिनचर्या जो भी बताते हैं, मान लीजिए हम हैं, हम जो जिन दिन दिनचर्या अपनी शुरू कर रहे हैं उसमें किसी चीज का बंधन नहीं होगा। हम स्वतंत्र हैं अपने कार्य को करने के लिए, दूसरों का सम्मान करने के लिए। हमारे अधिकार हैं, हमारे जो कर्तव्य हैं, हमारी जिम्मेदारियां हैं, उन्हें हम ठीक रूप से निर्वाह करें। इसमें जब हम अच्छा कार्य कर रहे हों तो किसी तरह का बंधन नहीं हो, मतलब जैसे अभी जाति प्रथा के हिसाब से जो बंधन होता है वो बंधन भी ना हो, तभी तो हम समाज का उत्थान कर पाएंगे। तो ऐसे ही लोकतंत्र की कल्पना अंबेडकर जी ने करी थी, जिसमें सभी लोगों को समान रूप से सम्मान और श्रद्धा भाव दिया जाता है। तो यहां पर इस पाठ का सार और हमने प्रश्न उत्तर समाप्त किए। अब हमारे पास जो आता है कि अब बाकी चैप्टर्स, आपने तो ये चैप्टर समझा दिया मैम, इसके अलावा और कहाँ पे हम देखेंगे समझेंगे, तो बिल्कुल भी घबराइए नहीं। इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल Magnet Brains डॉट कॉम पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि वन शॉट रिवीजन है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने वन शॉट रिवीजन जिन जिन क्लासेस में अवेलेबल है, यानी कि नाइन टू ट्वेल्थ आपके सामने आ जाएगा। तो अब आपको करना क्या है, आप जिस भी क्लास में आपको चूज करना, जैसे आप class 12th में हैं, आप class 12th पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। आप यहाँ पर देख रहे हैं फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री है। तो यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, आप जिस भी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं आप उस सब्जेक्ट को चूज करेंगे। चूज करते ही क्लिक करेंगे, उसमें जितने भी चैप्टर्स हैं आपके सामने होंगे। जिस भी चैप्टर का आपको आपका एग्जाम है या आप रिवीजन करना चाहते हैं उसे क्लिक करिए, आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए और अपने एग्जाम्स को बहुत ही अच्छे से क्लियर कीजिए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। Thank you for watching, bye bye.